Yes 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 guys, a very very good morning. कैसे हैं सभी लोग एंड क्या आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है? जल्दी से बताइए, am I live and am I audible? I welcome you all, I welcome you all to Unacademy CA Foundation YouTube channel. तो दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे इस CA Foundation June 23 pre exam marathons में, करेक्ट। एंड जैसे कि ये हमारा दोस्तों टाइम टेबल है, इसमें जो है हम सबसे पहले मैथमेटिक्स की क्लासेस आपकी होती है, प्रणव सर लेते हैं हमारे इस चैनल पे। एंड then 10:45 AM को आते हो बेटा मैं आपको पढ़ाने economics एंड BCK, है ना, ऑब्वियसली दोनों मैं पढ़ाता हूँ। तो आज जो है हम BCK से पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं, राइट। तो हमने जो है ऑलरेडी अभी इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर 4 ये कर लिया है, करेक्ट। हमने इकोनॉमिक्स चैप्टर 4 जो है ये कर लिया है, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपको करवाया था। कल मैंने हमारे इस यूट्यूब चैनल पे एक एमसीक्यू पूछा था, मैंने इस पे एक एमसीक्यू पूछा था हमारे कम्युनिटी टैब पे। मैं एक बार आपको जल्दी से वो एमसीक्यू, यस मैं जल्दी से आपको एमसीक्यू बताता हूँ, पहले जल्दी देखेंगे। यस, तो एमसीक्यू दोस्तों ऐसा था, वो एमसीक्यू ऐसा था कि चलिए, यस, सो एमसीक्यू था दोस्तों कि when monopolistic competition firm is in long run equilibrium, तो it produces at the dash of LAC cost curve, है ना। तो इसमें जो है मैंने बाद में जब आंसर डलवा दिया चैट बॉक्स में, तो बाद में बच्चों ने क्या किया, तुरंत आंसर अपना बदल दिया। मैक्सिमम बच्चों ने यहाँ पे ऑप्शन ए को टिक किया था मिनिमम पॉइंट, जबकि आंसर है falling portion of long run average cost curve. इसका ना मैंने आपको then comment section में, हमारे जो फर्स्ट कमेंट पिंड सेक्शन है उसमें भी मैंने आपको दिया हुआ है कि मैंने लेटेस्ट कल के मैराथन में करवाया हुआ था और 9% बच्चे ही सिर्फ करेक्ट थे। मतलब मैराथन जब हम देख रहे हैं तब भी हमारा क्लास में ध्यान नहीं है, ऐसा इससे पता चल रहा है। मैंने लिखवाया है आपको क्लासेस में, फिर भी आपका ध्यान नहीं है। मतलब आपसे ज़बरदस्त तो और कौन हो सकता है बताइए। सिर्फ 9% बच्चे करेक्ट थे, मैंने जब कल अराउंड 700 वोट्स देखे थे उसमें। कोई बात नहीं, चलो बढ़ते आगे। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम BCK का चैप्टर वन करने वाले हैं। और जो लोग मुझे नहीं जानते उनको बता दूं कि I am Mohnish Vora, I am a chartered accountant. मैं CA foundation लेवल पे इकोनॉमिक्स BCK पढ़ाता हूँ। आगे जाके CA इंटर में भी आप मुझसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट एंड इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हैं। अभी दोस्तों अनअकैडमी में चल रहा है 25% का डिस्काउंट, तो आप अपने जूनियर्स को बता देना कि हमारे मंजिल बैच को जरूर ज्वाइन करें। इसको ज्वाइन करने की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। So use code M V sir and ये सारे आपको ऑफर्स मिल जाएंगे। चलिए तो अब हम स्टार्ट करते हैं।
हमारे BCK chapter number 1 से, right, business and commercial knowledge, इसका लास्ट मिनट समरी हमने पूरा का पूरा चैप्टर 1 जो है 5 पेजेस में कवर किया हुआ है। मैंने इस हमारे, अ, इस हमारे वीडियो के लाइव चैट बॉक्स में पिन की है मेरे वर्चुअल लाइब्रेरी की लिंक, है ना। ये हमारा क्या है, virtual library, B I T dot L Y slash M V सा अनअकैडमी। ये वर्चुअल लाइब्रेरी की लिंक मैंने पिन की हुई है, आप कृपया जाके उसमें जाइए वर्चुअल लाइब्रेरी में, वहाँ से आप हमारे इन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको वर्चुअल लाइब्रेरी में जाना पड़ेगा, राइट। जो लाइव चैट बॉक्स में दिया लिंक वो ये वाली है, बिटली वाली। इसमें थोड़ा सा ऐसा राइट साइड में जाइए, थोड़ा सा ऐसा राइट साइड में जाना, यहाँ पे आपको दिखेगा मैराथन नोट्स ऑफ सब ऑफ सम चैप्टर्स, ठीक है। तो इसमें आपको BCK chapter 1 का ये मिल जाएगा, बस आप यहाँ से इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए। सो अब हम स्टार्ट करेंगे जल्दी से। यस, अच्छा ये जो हमारे नोट्स हैं ये जून 23 वाले बच्चों के लिए ही है, राइट। जैसे ही मैराथन सेशंस हमारा जून 23 एग्जाम खत्म हो जाएगा, नोट्स जो है हम वहाँ से ड्राइव लिंक से हट जाएंगे, ठीक है ना। चलो ध्यान दीजिए। सबसे पहली बात, BCK chapter 1 बेसिक चैप्टर है पर इंपॉर्टेंट चैप्टर है, 6 टू 7 मार्क्स का इसका वेटेज है। तो पहली बात, अगर आपने इसका प्रिंट आउट निकलवा के रखा है तो लिख दीजिए कि इसका मार्क्स का वेटेज है बेटा 6 टू 7 मार्क्स, ठीक है ना। BCK टोटल 40 मार्क्स का होता है, 6 चैप्टर्स होते हैं और सारे के सारे हमारे चैप्टर्स जो है वो 6 से 7 मार्क का ही वेटेज है। चलिए पहला पॉइंट आता है कि सर BCK क्या होता है। बोलते हैं BCK है ना, बोलते हैं कि BCK comprises of an array, array मतलब range of activities related to production, है ना, रिलेटेड टू क्या बताइए, related to production, distribution and exchange of goods and services. तो बिजनेस एंड कमर्शियल नॉलेज क्या है, बोलते हैं इसमें सारे एक्टिविटीज आती है रिलेटिंग टू प्रोडक्शन, किसी गुड सर्विस को, को बनाना, वो एक्टिविटी BCK में हम कवर करते हैं। कॉमर्स की एक्टिविटीज, कॉमर्स मतलब क्या होता है, ऐसी एक्टिविटीज विच, विच क्या बताइए, कॉमर्स मतलब क्या, एक्टिविटीज, एक्टिविटीज विच हेल्प या विच एड्स इन ट्रेडिंग। हमें ट्रेडिंग करने में जो एक्टिविटीज हेल्प करती है, ट्रेडिंग करने को जो एक्टिविटीज फैसिलिटेट करती है, इसे बोलते हैं कॉमर्स। जैसे कि banking activity, ware housing, transportation, ये सब कॉमर्स में आता है, करेक्ट। एंड BCK के अंदर एक्सचेंज से रिलेटेड भी सारी एक्टिविटीज आती है। एक्सचेंज मतलब ट्रेडिंग, है ना, buying and selling of goods, है ना। तो इसमें एक एमसीक्यू आता है कि ट्रेडिंग क्या होता है, एक एमसीक्यू आता है ट्रेडिंग क्या होता है, लिख देंगे। बोलते हैं ट्रेडिंग होता है दोस्तों buying for the purpose of, buying for the purpose of selling. अगर हमने कोई चीज़ खरीदी है उसे वापस बेचने के लिए तो उसे ट्रेडिंग बोलेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने ये मोबाइल फ़ोन खरीदा मेरे पर्सनल यूज़ के लिए तो वो ट्रेडिंग होगा क्या? मैं ट्रेडिंग नहीं कर रहा हूँ। लेकिन अगर मेरी दुकान है मोबाइल फ़ोन की, मैं ये मोबाइल फ़ोन खरीद रहा हूँ इसको वापस बेचने के लिए, तो फिर उसको ट्रेडिंग बोलेंगे। ये एमसीक्यू आता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, फिर पॉइंट आता है बेटा डोमेन्स, आपका डोमेन्स ऑफ BCK या फीचर्स ऑफ BCK हम बोल सकते हैं। इसका मतलब होता है कि BCK कैसा होता है।
इसमें दिसंबर 22 एग्जाम में सवाल आया था बेटा, दिसंबर 22 एग्जाम में सवाल आया था कि डोमेन इन सिंपलर टर्म्स, क्या बोला, domain in simpler terms means, तो याद रखेंगे डोमेन का मतलब होता है बेटा सब्जेक्ट, मतलब कि BCK का जो सब्जेक्ट है ये किस चीज से रिलेटेड है, ये BCK का जो सब्जेक्ट है ये कैसा होता है ये हमें बताना है। बोलते हैं BCK जो है ना ये वास्ट होता है। BCK क्या होता है, BCK is vast. बोलते हैं BCK comprises, BCK comprises a range of business activities, है ना, मतलब कि अलग अलग प्रकार की बिजनेस एक्टिविटीज BCK के अंदर आती है। इस पे एमसीक्यू कैसे पूछते हैं, आपको एमसीक्यू पूछेंगे कि we can buy goods from a local shop. अगर मुझे कपड़े खरीदने हैं मैं लोकल शॉप से खरीद सकता हूँ, मैं मॉल में जाके खरीद सकता हूँ, मैं online market place Amazon Flipkart से खरीद सकता हूँ। ये BCK के किस फीचर के बारे में बता रहा है, ऐसा सवाल पूछेंगे। क्या बोलोगे, BCK is vast, कि BCK में अलग अलग प्रकार की एक्टिविटीज इन्वॉल्व होती है। नेक्स्ट बात आती है बेटा BCK is eclectic. Eclectic का मतलब होता है दोस्तों मल्टी डिसिप्लिनरी, लिख दीजिए। एक्लेक्टिक का मतलब होता है बेटा मल्टी, मल्टी डिसिप्लिनरी। अच्छा सर यहाँ पे डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है, मैंने आपको बताया था है ना, मल्टी डिसिप्लिनरी। डिसिप्लिन का मतलब क्या होता है, डिसिप्लिन का मतलब यहाँ पे होता है सब्जेक्ट, ठीक है ना। हाँ, जैसे कि हमारा क्या, हमने, हम वहां पे पढ़ते हैं ना, अपना पढ़ते हैं, मतलब हमने मूवी में देखा है ना, प्रतिष्ठा अनुशासन, है ना, परंपरा प्रतिष्ठा अनुशासन। तो डिसिप्लिन का एक मतलब होता है अनुशासन, यहाँ पे डिसिप्लिन का मतलब क्या है, सब्जेक्ट्स। कि BCK जो है मल्टीपल सब्जेक्ट्स की वोकैबुलरी को, मल्टीपल सब्जेक्ट्स, मल्टीपल दूसरे सब्जेक्ट्स के शब्दों को यूज करता है अपने अंदर। एमसीक्यू आएगा आपको, बोलेंगे मार्केटिंग, है ना, आपको एमसीक्यू पूछेगा कि marketing, finance, operation, law all together derive BCK। ये सारे सब्जेक्ट्स से हम BCK के टर्मिनोलॉजी को डिराइव कर सकते हैं। ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि BCK एक्लेक्टिक होता है, है ना। बोलते हैं it adapts the vocabulary, it adapts the vocabulary of other subjects. बोलते हैं हम जो है दूसरे सब्जेक्ट्स की वोकैबुलरी को अडेप्ट करते हैं, ठीक है। बोलते हैं इसमें एग्जाम्पल जैसे कि हमने मिलिट्री, तो मिलिट्री के सब्जेक्ट से हमने क्या क्या चुराया है, है ना। मैंने बोला था ना कि BCK क्या करता है, चुराता है, है ना। चुरा लिया है तुमने जो वोकैबुलरी को, याद आ रहा है। बोलते हैं BCK वोकैबुलरी चुराता है किसका, मिलिट्री का। बोलते हैं मिलिट्री में हम शब्द यूज करते हैं स्ट्रैटेजी। स्ट्रैटेजी का मतलब क्या होता है कि जब दो कंट्री के बीच में क्या हो रहा है, जब दो कंट्री के बीच में बेटा एक मिनट, हाँ, जब दो कंट्री के बीच में जो है वॉर होता है तो इसमें समझो कंट्री ए और कंट्री बी के बीच में वॉर हो रहा है, तो कंट्री ए ऐसा स्ट्रैटेजी सोचता है कि कैसे हम कंट्री बी को हरा सके वॉर में। वैसे ही बिजनेस में भी हम स्ट्रैटेजी बनाते हैं हमारे गुड्स सर्विसेज के लिए कि कैसे हम हमारे कॉम्पिटिटर से आगे निकल सकते हैं। तो स्ट्रैटेजी शब्द वैसे मिलिट्री का है, पर हम ये बिजनेस में भी यूज़ करते हैं। वैसे ही शब्द आता है लॉजिस्टिक्स। लॉजिस्टिक्स का मतलब मिलिट्री में होता है बेटा मूवमेंट ऑफ ट्रूप्स, है ना। इसका मतलब मिलिट्री में क्या होता है, लिख देंगे मूवमेंट ऑफ ट्रूप्स। ट्रूप्स का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ सोल्जर्स, है ना। तो अगर हम ग्रुप ऑफ सोल्जर्स को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाते हैं, या आर्म एम्यूनेशन को, मतलब कि बंदूकें, बॉम्ब, ये सारी चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाते हैं, इसे लॉजिस्टिक्स बोलते हैं, जो शब्द मिलिट्री का है। लेकिन बोलते हैं कि यही वाला शब्द लॉजिस्टिक्स हम जो है बिजनेस के टर्मिनोलॉजी में भी यूज़ करते हैं। बिजनेस में होता है बेटा इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स। बोलते हैं जब हम हमारे बिजनेस में, जब हम हमारे ऑर्गेनाइजेशन में हमारे सप्लायर से इनपुट खरीदते हैं, तो सप्लायर इनपुट को ऐसा फेंकता क्या हमारे ऑर्गेनाइजेशन में और अपन कैच करेंगे, ऐसा होता है कि नहीं? बोलते हैं कि जब हम हमारे सप्लायर से इनपुट्स को लेके आते हैं तो जो ट्रांसपोर्टेशन सर्विस वो यूज़ करता है वो हो जाता है हमारा क्या बताइए, inbound logistics, movement of inputs. अब अगर समझो हमने, हम हमारे, हमारा जो कस्टमर है वो हमारे दुकान तक नहीं आया है प्रोडक्ट को खरीदने, हमारा जो कस्टमर है उसने घर बैठे बैठे ऑर्डर किया है, तो हमें फिर उसके घर तक वो प्रोडक्ट को पहुंचाना पड़ेगा। तो हम जब हमारे ऑर्गेनाइजेशन से हमारे कस्टमर तक हमारे आउटपुट को भिजवाते हैं, उसके लिए जो ट्रांसपोर्टेशन सर्विस यूज़ करते हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन के जो अरेंजमेंट यूज़ करते हैं, उसे बोलते हैं आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स। क्या बोलते हैं उसको? उसे बोलते हैं आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स। क्या बात समझ पा रहे हो? तो मूवमेंट ऑफ इनपुट क्या है? Inbound logistics. Movement of output क्या है? Outbound logistics. आगे बढ़ेंगे अगली बात। फिर बेटा नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका, नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका बायोलॉजी। बोलते हैं बायोलॉजी शब्द से भी हम क्या करते हैं ना, हम इससे भी क्या आ, शब्द को, शब्दों को क्या करते हैं, चुराते हैं, किसमें यूज करते हैं, BCK में। जैसे बुल बेर, ये एनिमल हम, हम बायोलॉजी में पढ़ते हैं बुल्स बेर के बारे में, ये एनिमल्स का नाम होता है। लेकिन स्टॉक मार्केट के टर्मिनोलॉजी में बुल कौन होते हैं? बुल ऐसे लोग होते हैं बेटा जो ऑप्टिमिस्टिक होते हैं। बुल कौन होते हैं, याद रखेंगे, बुल बेटा ऐसे लोग होते हैं, बुल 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 ऐसे लोग होते हैं जो ऑप्टिमिस्टिक होते हैं। ऑप्टिमिस्टिक का मतलब जो फ्यूचर के बारे में पॉजिटिव सोचते हैं कि फ्यूचर में हमारे स्टॉक मार्केट में शेयर की प्राइसेस बढ़ने वाली है। ये एक्सपेक्ट करते हैं कि स्टॉक मार्केट में, ये एक्सपेक्ट करते हैं कि स्टॉक मार्केट में जो प्राइसेस है वो बढ़ने वाली है। तो ये होते हैं हमारे बुल। और बेयर कौन होते हैं? बेयर, बेयर होते हैं बेटा ऐसे लोग जो पेसिमिस्टिक होते हैं। क्या होते हैं? पेसिमिस्टिक, जो नेगेटिव सोचते हैं, जो एक्सपेक्ट करते हैं कि फ्यूचर में स्टॉक मार्केट में प्राइसेस गिरने वाली है। तो ये होते हैं बुल एंड बेयर, जो हम बिजनेस के टर्मिनोलॉजी में यूज करते हैं। दूसरा बोलते हैं बुलिश मार्केट। बुलिश मार्केट मतलब ऐसा मार्केट जिसमें जिसमें प्राइसेस बढ़ रही है। बेरिश मार्केट मतलब ऐसा मार्केट जिसमें स्टॉक मार्केट में प्राइसेस गिर रही है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका BCK is eclectic. Next सवाल आता है, बोलते हैं BCK is ever evolving and expanding, मतलब बोलते हैं समय के साथ साथ day by day there is emergence of new businesses. बोलते हैं कि हम जो है नए नए प्रकार के बिजनेसेस आते जा रहे हैं और सेम काम को करने का तरीका भी बदलते जा रहा है। पहले के ज़माने में आपको कोई भी बैंक का काम करना पड़ता था तो बैंक में खुद जाना पड़ता था फिजिकली, वहां पे लाइन में लगना पड़ता था, तब जाके काम होता था। आज क्या हो गया, newer newer ways of doing business. अब बैंकिंग बैंक वालों की सारी सर्विसेज घर बैठे बैठे आप मोबाइल फोन के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। पहले आपको अगर रेस्टोरेंट का खाना खाना होता था तो आप वहां तक जाते थे, बैठ के खाना खाते थे, लेकिन अब क्या बताऊं, घर पे बैठे बैठे स्विगी जोमेटो से आप क्या कर सकते हैं, खाना बुला सकते हैं। मतलब क्या है, BCK is ever evolving and expanding. Evolving का मतलब क्या है कि बिजनेस करने का तरीका बदलते जा रहा है, एंड एक्सपांडिंग का मतलब क्या है कि और मतलब क्या, हमारा बिजनेस बिजनेस जो है और बड़ा होते जा रहा है, ऐसा है ना, और नए नए प्रकार के बिजनेसेस आ रहे हैं। और इवॉल्विंग का मतलब क्या है, एग्जिस्टिंग बिजनेसेस को ही अब हम और नए तरीके से कर पा रहे हैं। इसमें एमसीक्यू आता है कि कौन सा ऐसा टर्मिनोलॉजी है जो बिजनेस में हम यूज नहीं करते। तो एक होता है twenty four seven. Twenty four seven मतलब क्या, पूरे टाइम, जैसे एटीएम ट्वेंटी फोर सेवन चालू होता है, कभी भी आप रात रात को तीन बजे भी जाओगे तो भी एटीएम चालू होता है। बी टू बी होता है business to business, B to C होता है बेटा बिजनेस टू कस्टमर, बीपीओ होता है बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग। लेकिन इसमें एक आपको एक शब्द बोलेंगे वाई टू जेड, बोलते हैं वाई टू जेड, ये कुछ नहीं होता, ये एमसीक्यू आता है। आपको चार ऑप्शन दिए रहेंगे, बोलेगा इसमें से क्या बिजनेस का टर्मिनोलॉजी नहीं है, तो क्या बोलेंगे वाई टू जेड जैसा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसा लिख दो वहां पे, ठीक है। आगे नेक्स्ट, फिर आपको ना एक डब्बा दिया है आपके बुक में। अच्छा मैं आपको और, और एक चीज बता दूं बेटा, दीज नोट्स मैं पहले लिख रहा हूं यहाँ पे, these notes are only for only for revision purpose, है ना। हाँ, ये सिर्फ रिवीजन पर्पस के लिए ये वाले नोट्स हैं। अगर आपके पास मेरी सुपर चार्ट बुक है या बीसी के शास्त्र बुक है आपके पास तो बेस्ट है, उसमें सारी चीज़ें आपकी कवर्ड हुए। लेकिन ये जो अभी मैराथन के लिए यूज़ कर रहा हूँ, इसमें सिर्फ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं उतना ही आपको बता रहा हूँ।
कुछ ऐसे बच्चे होंगे जिनका एग्जाम दिसंबर 23 में है और वो सोच रहे होंगे कि हम यही से सब कुछ कर लेते हैं। बेटा अगर ऐसा होता तो हर एक बच्चा सिर्फ मैराथन ही देखता है ज़िंदगी में, है ना। तो कृपया करके बात को समझिए, ये अभी चूंकि हमारे मैराथन चल रहे हैं तो उसके लिए जो सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उतना ही इसमें बता रहा हूँ, राइट। हमारे बाकी सुपर चार्ट बुक में बीसी के शास्त्र में जो है बाकी सारी चीज़ें दी हुई है। चलो आगे नेक्स्ट, अब बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट, ठीक है। हाँ, बाकी अगर आप आइसा स्टडी मटेरियल भी यूज़ कर रहे हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो भी बढ़िया है। उसके मैंने आइसा स्टडी मटेरियल को यूज़ करके ही मेरे नोट्स बनाए, कॉमन सेंस की बात है। चलिए आगे, अब आपके बुक में ना एक पूरा टेबल दिया हुआ है, डोमेन्स ऑफ BCK के अंदर एक पूरा डब्बा दिया हुआ है। वो पूरे डब्बे में एक ही पॉइंट पे सवाल आया हुआ है, वो है ये कि what are the various concerns relating to BCK। Concerns मतलब क्या, चिंताएं, कि हम जब बिजनेस चालू करते हैं तो हमें क्या क्या चिंता सताती है। बोलते हैं हमें चिंताएं सताती है। पहली चिंता ये सताती है कि क्या हमारा बिजनेस लंबे समय तक सर्वाइव कर पाएगा या नहीं। अगर हमारा बिजनेस सर्वाइव कर लिया तो क्या हम सफिशिएंट प्रॉफिट कमा पाएंगे या नहीं। अगर सफिशिएंट प्रॉफिट कमा लिया तो क्या अब हमारा बिजनेस ग्रो करेगा कि नहीं। ये सारी चिंताएं हमें सताती है। और अगर हमने प्रॉफिट भी कमा लिया, ग्रोथ भी हो रही है, तो क्या ये ग्रोथ लंबे समय तक होगी कि नहीं, ये भी चिंता सताती है। इसे बोलते हैं सस्टेनेबिलिटी। तो आपको चार ऑप्शन दिए रहेंगे, which of the following is a concern related to business. उसमें तीन ऑप्शन कुछ भलते दिए होंगे, चौथा ऑप्शन दिया होता है सस्टेनेबिलिटी। आंसर क्या होता है? सस्टेनेबिलिटी। इसलिए उसको रेड कलर से मैंने मार्क किया है। अगला इसमें और एक पॉइंट आता है बेटा, डोमेन्स ऑफ BCK में एक डब्बे के अंदर और एक पॉइंट आता है, स्टेक होल्डर्स। बोलते हैं स्टेक होल्डर कौन होते हैं, है ना। तो स्टेक होल्डर बेटा ऐसे लोग होते हैं who have an interest in your company. Stake holders ऐसे लोग होते हैं who have an interest in your company, मतलब जिन जिनको आपके कंपनी से कुछ ना कुछ फायदा होने वाला है, ऐसा आप समझिए। तो जैसे एंटरप्रेन्योर जो बिजनेस को चालू करते हैं उनको ऑब्वियसली कंपनी से फायदा होगा। कस्टमर्स, कस्टमर्स को आपके कंपनी से ही गुड सर्विसेज मिलेंगे। आफ्टर सेल्स सर्विस, जैसे अगर आपने कार खरीद लिया तो काम खत्म हो गया क्या? अरे कार की सर्विसिंग भी तो ढंग से होनी चाहिए, हर छः महीने में एक साल में कार की सर्विसिंग भी करवानी पड़ती है। इसे बोलते हैं आफ्टर सेल्स सर्विस। तो हम जब भी कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं, कोई महंगा प्रोडक्ट खरीदते हैं, तो हम ये देखते हैं कि भैया अभी प्रोडक्ट तो मिल गया, पर बाद में भी क्या सर्विस दे पाएगा कि नहीं कंपनी वाला। इसलिए कस्टमर भी स्टेक होल्डर में आते हैं। देन बात आती है इन्वेस्टर्स, जो पैसा लगाते हैं बिजनेस में, उनको भी आपके कंपनी से रिटर्न मिल रहा है। शेयर होल्डर्स है ना, वो तो क्या ओनर्स है, एंटरप्रेन्योर शेयर होल्डर्स जनरली सेम ही होता है। देन है ना, मतलब फर्क क्या होता है, जैसे अगर कंपनी है, कंपनी का ओनर शेयर होल्डर, अगर मैंने सोल प्रोप्राइटरशिप ऑर्गेनाइजेशन बनाया तो क्या है, मैं शेयर होल्डर नहीं रहूँगा ना, मैं एंटरप्रेन्योर, मैं ओनर हूँ उसका, ऐसा। फिर एम्प्लॉयज़, सब एम्प्लॉयज़ को क्या है, क्यों स्टेक होल्डर है, एम्प्लॉयज़ को आपके बिजनेस से सैलरी मिलेंगी, बोनस मिलेगा। सप्लायर, सप्लायर क्यों है बताओ स्टेक होल्डर, क्योंकि सप्लायर्स ने आपको उधारी पे माल बेचा है तो आपसे पैसा निकलना भी चाहिए। Then society as a whole, क्योंकि आप सोसाइटी में ही काम कर रहे हैं तो सोसाइटी के लिए भी आपको अच्छा काम करना चाहिए, वो भी स्टेक होल्डर्स हैं, है ना। कंपनीज अच्छा काम करेंगी तो सोसाइटी के लिए अच्छा है। लेकिन इसमें एमसीक्यू ये आता है कि कौन स्टेक होल्डर नहीं होता, ये सवाल आता है। Who are not stake holder, ये ये सवाल आता है। तो याद रखेंगे, लिख दो वहां पे, बोलते हैं कॉम्पिटिटर जो होते हैं ना बेटा, कॉम्पिटिटर्स, ये स्टेक होल्डर नहीं होते। अरे मेरे कॉम्पिटिटर को मेरे बिजनेस से थोड़ी ना कोई फायदा होगा, तो competitors are not stake holder, ये एमसीक्यू आया हुआ है, ठीक है ना, आपके जून 22 मॉक टेस्ट पेपर में, ठीक है, राइट। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बात आती है बेटा, देन नेक्स्ट अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है टाइप्स ऑफ, अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है types of human activities, check करेंगे। सबसे पहले आता है बेटा इकोनॉमिक एक्टिविटी एंड दूसरा होता है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है, economic and non economic activity. Economic activity बेटा ऐसी एक्टिविटीज होती है जो हम लाइवलीहुड मोटिव के लिए करते हैं, जो हम क्या करते हैं, जो हम लाइवलीहुड, लाइवलीहुड मोटिव मतलब क्या, पापी पेट का सवाल है, जो काम हम पैसा कमाने के लिए करते हैं, जो काम हम क्या बताइए, जो काम हम पैसा कमाने के लिए करते हैं, क्या बताइए वो क्या होता है बताओ, वो होते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी। बोलते हैं economic activities are driven by, याद रखेंगे, they are driven by rationality, they are driven by rationality. Rationality मतलब, मतलब कि हम हमेशा इकोनॉमिक एक्टिविटी करने के पहले रैशनली सोचते हैं कि ये काम करके मेरे को पैसा कितना मिलेगा, अगर सफिशिएंट पैसा मिल रहा होगा तो ही करेंगे, वरना वो काम नहीं करेंगे। ये होता है rationality. And they are done for क्या बताए, सेल्फ इंटरेस्ट, हम खुद के लिए करते हैं वो काम, हम खुद के इंटरेस्ट के लिए वो काम कर रहे हैं कि वो काम करके हमको पैसा मिलेगा इसलिए वो काम कर रहे हैं, economic activity. Non economic activity क्या होता है, है ना, ये जो है वॉलेंटरीली किया जाता है, है ना, वॉलेंटरीली किया जाता है out of love and affection, लिख दीजिए, ये किया जाता है voluntarily out of love and affection, है ना। तो जैसे मम्मी हमारे लिए घर पे पाव भाजी बना रही है, ठीक है, तो ये क्या है, ये out of love and affection voluntarily mummy आपके लिए ऐसा काम कर रहे हैं, ठीक है। क्या वो पाव भाजी बना के आपसे पैसा चार्ज करेंगे क्या बताइए, नहीं। तो क्या बताइए, मम्मी ने घर पे पाव भाजी बनाया वो इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है। लेकिन अगर आपके मम्मी का एक रेस्टोरेंट है और उस रेस्टोरेंट में वो पाव भाजी बना रहे हैं कस्टमर्स के लिए और उसमें वो पाव भाजी बना के उनसे पैसा चार्ज कर रहे हैं, तो वो हो जाएगा इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है ना। बोलते हैं economic activity are driven by, they are driven by emotional और सेंटिमेंटल रीजंस। और, और क्या बताइए, अल्ट्रुइज्म, लिखे अल्ट्रुइज्म।
बोलते हैं कि हम जो है ना, हम इकोनॉमिक एक्टिविटी अल्ट्रुइज्म के लिए करते हैं। अल्ट्रुइज्म का मतलब होता है सेल्फलेस कंसर्न, मतलब, मतलब कि economic, sorry, non economic activity altruism के लिए करते हैं। Non economic activity altruism, altruism मतलब सेल्फलेस कंसर्न, मतलब, मतलब कि हम ये काम करते हैं खुद के बारे में सोच के नहीं, दूसरों के लिए सोच के। इसमें हमारा ये काम को करने के पीछे का कोई ऐसा मोटिव नहीं होता कि मेरे को क्या मिलेगा करके, ऐसा नहीं होता है। तो ये होता है नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, है ना। बोलते हैं इसमें एमसीक्यू आता है कि क्या नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में भी क्या होता है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में भी इकोनॉमिक डायमेंशन होता है। मतलब कि जैसे आपको इकोनॉमिक एक्टिविटी, जैसे रेस्टोरेंट में खाना बनाने के लिए आपको क्या रॉ मटेरियल लाना पड़ेगा, आपको क्या पैसा लगाना पड़ेगा, अपना समय देना पड़ेगा। हाँ, वैसे ही घर पे भी तो खाना बनाने के लिए समय देना पड़ेगा, रॉ मटेरियल लाना पड़ेगा। मतलब कि जो जो चीज़ें इकोनॉमिक एक्टिविटी को करने के लिए लगती है वो चीज़ें नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी को करने के लिए भी लगती है। बोलते हैं even non economic activities have an economic dimension. तो दोनों में फर्क क्या है जल्दी बताएंगे। इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी में फर्क क्या है? बोलते हैं ये दोनों में फर्क होता है बेटा मोटिव का। ये दोनों में फर्क क्या है? ये दोनों में फर्क है बेटा मोटिव का फर्क है, है ना, कि हमारा मोटिव, हमारा उद्देश्य क्या है। अगर हम कोई काम कर रहे हैं पैसा कमाने के लिए, इकोनॉमिक एक्टिविटी। कोई काम हम कर रहे हैं अल्ट्रुइज्म, सेल्फलेस कंसर्न के लिए, है ना, वॉलंटरीली अपनी इच्छा से कर रहे हैं, out of love and affection, तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। चलो आगे नेक्स्ट, फिर बात आती है डिस्टिंग्विशिंग कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना, ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज। ऐसी कौन सी, ऐसी कौन सी चीजें हैं जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज को अलग ठहराता है बाकी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज से। बोलते हैं पहला पॉइंट होता है कि economic activities are income generating. क्या कॉमन सेंस की बात है, हम इकोनॉमिक एक्टिविटी कर क्यों रहे हैं? पैसा कमाने के लिए। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी करके इनकम जनरेट होनी चाहिए ना, कॉमन सेंस की बात है। लिखो, बोलते हैं economic activities are income generating. लिखे बेटा, मैंने नोट्स जो है ना पहले ही एक दो दिन पहले ही डलवा दिए थे ताकि आप प्रिंट आउट निकाल के रेडी रहें, ताकि आप मेरे साथ साथ लिख सके। तो अगर आप ये मेरे साथ साथ आप लिखोगे तो आपका अटेंशन भी ज़्यादा रहेगा क्लास में, ठीक है, ओके। तो पहला क्या है, economic activities are income generating. क्या है इनकम जनरेटिंग? बोलते हैं दो प्रकार की इनकम होती है। एक ऐसी इनकम होती है जो हम हमारा खून पसीना समय देके जो पैसा कमाते हैं वो होता है अर्न्ड इनकम। बोलते हैं income which is earned by rendering personal time, physical, physical energy या साइकिक एनर्जी। साइकिक एनर्जी मतलब अभी मैं जब आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं मेरा साइकिक एनर्जी, मेरा इंटेलेक्ट, मेरे इंटेलिजेंस को यूज करके, मेरे टीचिंग स्किल को यूज करके आपको पढ़ा रहा हूं, है ना। तो अगर इससे मैं कुछ इनकम कमाऊं ये काम करके तो वो हो जाएगा अर्न्ड इनकम। लेकिन कुछ ऐसा इनकम होता है बेटा जिसमें आपको घर पे बैठे बैठे पैसा आते रहता है, है ना। मतलब कि अगर आपने आपके, समझो आपके पास कोई बिल्डिंग है, कोई जगह है, कोई लैंड है, वो आपने किसी को रेंट पे दिया हुआ है, तो आपको रेंट रेंट कमाने के लिए आपको कुछ मेहनत थोड़ी करनी पड़ती है, बैठे बैठे पैसा आता है। बोलते हैं प्रॉपर्टी इनकम होता है income earned by letting out, है ना, रेंट पे देना, भाड़े पे चढ़ाना, इसे इंग्लिश में बोलते हैं लेटिंग आउट, है ना। तो income earned by letting out one's property, ये क्या होता है आपका, ये होता है प्रॉपर्टी इनकम। अगला पॉइंट आता है बेटा कि इनकम जो है, क्या हम जरूरी है कि हम इनकम पैसों के रूप में ही कमा सकते हैं? क्या जरूरी है कि हम इनकम पैसों के रूप में ही कमाएंगे? बोलते नहीं, हम इनकम जो है किसी एसेट के रूप में भी कमा सकते हैं। बोलते हैं income may be earned in kind too, तो हम इनकम को इन काइंड भी कमा सकते हैं। इसमें एक सवाल आता है बेटा, आपको सवाल पूछेंगे, है ना, आपको सवाल पूछेगा कि अफ्रीका में ट्राइबल कम्युनिटी है, है ना, मतलब अफ्रीका में आदिवासी लोग हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो मतलब एग्जाम्पल है, ठीक है ना, दिल पे नहीं लेना है। बोलते हैं अफ्रीका में कोई आ, कुछ आदिवासी लोग हैं जो क्या करते हैं, जो एनिमल हंट को लेके जाते हैं मार्केट में, एनिमल को हंट करके उनको मार्केट में लेके जाते हैं बेचने के लिए, और उसके बदले वो पल्सेस खरीदते हैं, राशन खरीदते हैं, तो उनको उसके बदले राशन मिल रहा है। तो क्या वो वो किस प्रकार की एक्टिविटी हो गई? इकोनॉमिक एक्टिविटी। वो एनिमल हंट के बदले उनको राशन मिल रहा है, तो भले ही उनको पैसों के रूप में इनकम नहीं मिल रही, पर इन काइंड मिल रहा है। याद रखेंगे, एमसीक्यू आया हुआ है, इंस्टीट्यूट ने पूछा हुआ है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी आर, क्या बताएं नेक्स्ट, जल्दी बताएंगे फास्ट। अगला पॉइंट क्या था, इकोनॉमिक एक्टिविटी आर, बताइए, प्रोडक्टिव, लिखे ये प्रोडक्टिव होते हैं। प्रोडक्टिव होने का मतलब क्या है, बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी करके कुछ ना कुछ गुड्स या सर्विस बनना ही चाहिए, कुछ ना कुछ गुड्स या सर्विस बनना ही चाहिए इकोनॉमिक एक्टिविटी करके। बेटा जब इकोनॉमिक एक्टिविटी करके गुड्स सर्विस बनेगा तभी तो उसको आप बेचोगे मार्केट में और तभी तो पैसा कमा पाओगे। तो इकोनॉमिक एक्टिविटीज को प्रोडक्टिव होना ही पड़ता है। आगे नेक्स्ट, फिर पॉइंट आता है आपका अगला, नेक्स्ट पॉइंट आता है बेटा इवन कंजम्पशन। अगला पॉइंट आता है बेटा even consumption is an economic activity. ओ हो हो हो, even consumption is an economic activity, है ना। हाँ बोलते हैं क्या बताइए, बोलते हैं क्या बताइए कि अगर आपके इकोनॉमी में सप्लाई साइड क्या दर्शाता है, प्रोडक्शन। आपके इकोनॉमी में जो गुड सर्विसेज लोग सप्लाई कर रहे हैं, वो गुड सर्विसेज सप्लाई कौन कर रहे हैं, जो प्रोड्यूसर्स हैं। तो बोलते हैं प्रोडक्शन जो होता है वो इकोनॉमी का सप्लाई साइड दर्शाता है, और जो कंजम्पशन साइड होता है, जो कंजम्पशन है ना, वो डिमांड साइड दर्शाता है। वापस है, वापस है, हमारे इकोनॉमी का सप्लाई साइड कौन दर्शाता है, प्रोडक्शन। जो गुड सर्विसेज बना के इकोनॉमी में बेचते हैं प्रोडक्शन, वो सप्लाई साइड बताता है इकोनॉमी का। और डिमांड साइड क्या बताता है इकोनॉमी का, कंजम्पशन। अब अगर बेटा हमारे कंट्री में लोगों को कार चाहिए, अगर हमारे कंट्री में लोगों को कार की डिमांड है तो ही तो तो ही तो प्रोड्यूसर जो है वो कार बनाएगा। अगर कार की डिमांड ही नहीं होगी, अगर कोई कार कंज्यूम ही नहीं करना चाहता तो कोई कार बनाएगा क्या फिर? बोलते देखो हमारा प्रोडक्शन जो है ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। प्रोडक्शन क्या है? ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। पर लोग प्रोडक्शन करते क्यों हैं? क्योंकि कुछ लोग कंजम्पशन करना चाहते हैं। तो जब कंजम्पशन होगा चीज़ों का तब जाके ही तो प्रोडक्शन होगा। तो बोलते हैं ऐसे इनडायरेक्ट वे में, ऐसे इनडायरेक्ट वे में कंजम्पशन भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, क्योंकि कंजम्पशन के वजह से ही इकोनॉमिक एक्टिविटी की जाती है इकोनॉमी में। बोलते हैं production is organised in response to demand. ठीक है, ये मैंने मेरे रेगुलर क्लासेस में भी बहुत अच्छे से समझाया है। आगे फिर आता है सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट एंड वेल्थ। बोलते देखो जब आपके इकोनॉमी में लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी करेंगे तब जाके ही इनकम कमाएंगे। इनकम कमाएंगे तो कुछ पैसा सेव करेंगे, जैसे ही वो पैसा सेव करेंगे देन वो पैसा अगर घर पे बंद करके रखा तो चलेगा क्या? नहीं, वो पैसों को कहीं ना कहीं म्यूचुअल फंड में, बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन करेंगे, है ना, गोल्ड सिल्वर ऐसे अलग अलग चीज़ों में अपना पैसा लगाएंगे। तो हम क्या करेंगे, पहले इनकम कैसे कमाएंगे? इकोनॉमिक एक्टिविटी से। वो इनकम का क्या करेंगे, कुछ खर्चा करेंगे पार्ट, कुछ पार्ट सेव करेंगे। जो पार्ट हमने सेव किया उसको अब क्या करना पड़ेगा, है ना, हमने जो क्या बताइए, हमने जो पार्ट बेटा सेव किया उसको क्या करेंगे, मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग्स। ठीक है, और मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग्स के बाद क्या होगा, जो हमारे इकोनॉमी में एंटरप्रेन्योर्स होंगे, गवर्नमेंट होंगे, अपने बिजनेस पर्पस के लिए वो बैंक से यही वाला पैसा उठाते हैं एज अ लोन। आपने जो पैसा म्यूचुअल फंड स्टॉक मार्केट में लगाया है वो पैसा एंटरप्रेन्योर्स को मिलता है अपने बिजनेस में यूज करने के लिए, और ये एंटरप्रेन्योर्स अपने बिजनेस में फिर क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, मतलब अपने बिजनेस में कैपिटल गुड्स खरीदेंगे, मशीनरीज इक्विपमेंट खरीदेंगे। तो जब ये कैपिटल गुड्स खरीदेंगे, इससे अब वो मशीनरीज खरीद के अब और, और गुड्स सर्विसेज बना पाएंगे। आगे गुड्स सर्विसेज बनाएंगे, उसको बेचेंगे, उससे पैसा कमाएंगे और, और इससे वेल्थ जनरेट होगी। बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी के वजह से ही इकोनॉमी में सेविंग्स होता है, इन्वेस्टमेंट होता है, वेल्थ जनरेट होता है। बस इतना ही पॉइंट है। इन्वेस्टमेंट का मतलब इकोनॉमिक्स में क्या होता है, मैंने आपको बताया था। इन्वेस्टमेंट का मतलब इकोनॉमिक्स में होता है जब एक एंटरप्रेन्योर अपने बिजनेस में क्या खरीदता है, कैपिटल गुड्स खरीदता है, उसे क्या बोलते हैं, इन्वेस्टमेंट करना। ठीक है, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी के वजह से ही ये चीज़ें होती हैं, बस इतना बोल रहे हैं। ये, ये वाला पार्ट हम इकोनॉमिक्स चैप्टर थ्री में भी पढ़ते हैं, स्टेजेस ऑफ कैपिटल फॉर्मेशन, वही वाली बात लिखी है। तो ये होता कैसे है, इकोनॉमिक एक्टिविटी की वजह से। नेक्स्ट आगे।
फिर बोलता है dash is an economic activity concern with processing of raw material and manufacture of goods in factories. तो फैक्ट्री के अंदर जब हम गुड्स सर्विसेज, गुड्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं इंडस्ट्री। बोलते हैं इंडस्ट्री एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम रॉ मटेरियल फैक्ट्री के अंदर प्रोसेस करते हैं, इसे फैक्ट्री, इसे इंडस्ट्री बोलेंगे। ये इंडस्ट्री का पहला मतलब है। बोलते हैं इंडस्ट्री का दूसरा मतलब ये होता है group of companies in similar type of business. जैसे मैंने बोला जियो क्या है, टेलीकॉम कंपनी है जियो, जियो क्या है आपका, टेलीकॉम कंपनी है, करेक्ट। तो वैसे ही जियो, वोडाफोन आइडिया, एयरटेल, बीएसएनएल, ये चारों को एक साथ क्या बोलूंगा, ये चारों को एक साथ बोलूंगा telecom industry. So group of companies in similar type of business, इसे इंडस्ट्री बोलते हैं। तो इंडस्ट्री के दो मतलब है। पहला मैंने बोला कि अगर आप फैक्ट्री के अंदर गुड्स वगैरह बना रहे हैं रॉ मटेरियल को प्रोसेस करके, ये भी इंडस्ट्री में आता है। और इंडस्ट्री का दूसरा मतलब क्या है, group of companies in similar type of business. अब सवाल आता है तो सर फिर हम एग्रीकल्चर को, है ना, चलो ध्यान दीजिए, बोलते हैं हम जब बेटा एग्रीकल्चर को क्या करते हैं, एग्रीकल्चर को बिजनेस माने या हम एग्रीकल्चर को इंडस्ट्री माने। बोलते हैं क्या एग्रीकल्चर, जब आप खेत, खेतों में जब आप आलू उगाते हैं, प्याज उगाते हैं, गेहूं उगाते हैं, तो क्या फैक्ट्री के अंदर बंद होके कमा उगाते गए? ऐसा नहीं। बोलते हैं जनरली एग्रीकल्चर एक्टिविटी एक बिजनेस एक्टिविटी हम मानेंगे। लेकिन अगर हमने खेतों में समझो चावल उगाया और वो चावल को फैक्ट्री में लेके गए उस पर फर्दर प्रोसेसिंग करने के लिए, तो फैक्ट्री के अंदर जो आप काम कर रहे हैं वो इंडस्ट्री में आएगा। मतलब कि generally agriculture activity business activity होती है, लेकिन अगर आप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को फैक्ट्री के अंदर प्रोसेस करोगे तो उस एक्टिविटी को हम इंडस्ट्री में क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री बोलेंगे। ओके, आगे नेक्स्ट बात आती है बेटा, market oriented production represent supply side of economics, है ना। बोलते हैं the shift from subsistence driven production towards market driven production is known as commercialisation of production. लिखिए ये बेटा, ये सब चीजें हमारे BCK chapter 1 में दिया है। ऐसा मत सोचना कि ये मैंने ऐड किए हैं टॉपिक्स, मैंने कोई टॉपिक ऐड नहीं किया है, <laughs> यह स्टडी मटेरियल में दिया है, ठीक है ना। अच्छा, एक बच्चा पूछ रहा था कि सर अभी क्या सिर्फ एमसीक्यू कंपाइलर इनफ है? मैंने पहले भी बोला है, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो बच्चे मेरे बुक से पढ़ रहे हैं, जिनके पास मेरी बुक्स है, प्लीज़ सुन लीजिए। अगर आपने मेरी इको शास्त्र एंड BCK शास्त्र, ये जो रेगुलर बुक्स है, अगर आपने मेरी ये बुक्स ली हुई है तो आप इतना पढ़िए एंड इसके साथ आप क्या कर सकते हैं, एंड इसके साथ साथ आप एमसीक्यू कंपाइलर कीजिए, बस। इसके अलावा आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। सर ये शास्त्र क्या है? ये हमारी रेगुलर बुक्स होती है जो कि आईसीएआई स्टडी मटेरियल के हिसाब से होती है। अगर समझो आपने ये नहीं लिया हुआ है, कोई बात नहीं, अगर आपने हमारा सुपर चार्ट बुक, अगर आपने हमारा सुपर चार्ट बुक लिया हुआ है इकोनॉमिक्स BCK का रिवीजन के लिए एंड एमसीक्यू कंपाइलर है, तो बस ये मोर देन सफिशिएंट है।
ये मोर देन बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसमें रिवीजन हमने करवाया है। अगर ये भी आपके पास नहीं है कोई बात नहीं, आप I C A S study material अगर आप उससे पढ़ लीजिए कॉन्सेप्ट्स एंड एम सी यू कंपाइलर कर लीजिए बस। तो बस ये कॉम्बिनेशन में चले, ये में से, इसमें से कोई भी कॉम्बिनेशन चलेगा। अब होता क्या है कि हमारे जो नोट्स होते हैं इसमें ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में चीज़ें दी होती है तो ज़्यादा मज़ा आता है, बाकी आपकी मर्जी, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। चलो आएंगे वापस नेक्स्ट, इधर आइए। अब तो मैं क्या बोल रहा था, मार्केट, हाँ मैं बोल रहा था सबसिस्टेंस ड्रिवन प्रोडक्शन। अब सबसिस्टेंस क्या होता है देखो, अभी जैसे मेरा फैक्ट्री है, प्लीज़ ध्यान दीजिए बेटा, प्लीज़ जल्दी। अभी मेरा समझो फैक्ट्री है, फैक्ट्री में मैं टमाटर उगा रहा हूँ, ठीक है ना। हाँ मैं फैक्ट्री में क्या कर रहा हूँ, मैं फैक्ट्री में टमाटर उगा रहा हूँ। इस फैक्ट्री में मैंने क्या, फैक्ट्री बोलो सॉरी, फैक्ट्री बोल रहा हूँ सॉरी, मैं खेत में मेरे पास क्या है, लैंड है, लैंड। इस लैंड पे मैं क्या कर रहा हूँ, टमाटर उगा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं टोटल हंड्रेड के जी टमाटर उगाता हूँ, कितना, हंड्रेड के जी। इस हंड्रेड के जी में से थर्टी के जी टमाटर जो है मैं घर पे लेके जाता हूँ और सेवेंटी के जी टमाटर जो है ना मैं मार्केट में लेके जाता हूँ बेचने के लिए, करेक्ट। तो ये क्या हो गया, जो जितना मैं प्रोडक्शन करता हूँ मेरे खुद के कंजम्पशन के लिए, इसे बोलते हैं सबसिस्टेंस प्रोडक्शन। क्या बोलते हैं इसे, इसे बोलते हैं सबसिस्टेंस प्रोडक्शन। बट समझो अगर मैंने अगले अगले महीने, ये समझो एक महीने का है, ठीक है, अगर मैं अगले महीने जो है, अगर मैं अब अगले महीने क्या करता हूँ, मैं अब अगले महीने थर्टी के जी के बदले, मैं अब अगले महीने यहाँ पे थर्टी के जी के बदले जो है मैं टेन के जी रखता हूँ घर के लिए और नाइन्टी के जी मार्केट में लेके जाता हूँ। क्या हो गया, क्या हो गया, पहले जो हम थर्ट पहले के मुकाबले अब हम दस किलो ही क्या कर रहे हैं, घर के लिए रख रहे हैं, और बाकी का बीस किलो अब हम मार्केट में लेके चले गए। इसको बोलते हैं शिफ्ट फ्रॉम, इसको बोलते हैं shift from subsistence production to market driven production. ये जो बीस किलो था ये पहले सबसिस्टेंस प्रोडक्शन था खुद के कंजम्पशन के लिए, लेकिन अब मैंने ये शिफ्ट कर दिया मार्केट में बेचने के लिए। इसके टर, इसके लिए टर्म दिया आपके बुक में कमर्शियलाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन, या इसे बोलते हैं production on a commercial scale. याद रखेंगे, production on a commercial scale इसे बोल सकते हैं। आगे बोलते हैं कि देखो अगर समझो मैंने बेटा मेरे घर पे मैंने एक फर्नीचर का आइटम खरीदा और मैंने वो फर्नीचर का आइटम जो है मैंने खरीदा था दस हज़ार रुपये में। अब तीन चार साल हो गए, मैंने बहुत अच्छे कंडीशन में उसको रखा था। तीन चार साल बाद वही फर्नीचर बारह हज़ार में मैंने बेच दिया।
अब 2000 का प्रॉफिट हो गया, मतलब क्या बेटा मैं कल से फर्नीचर वाला बन जाऊंगा क्या? क्या मेरा फर्नीचर बेचने का बिजनेस है? बोलते हैं आप अगर कोई एक आधा ट्रांजैक्शन ऐसा करते हैं जिसमें आपको प्रॉफिट हो गया तो आप बिजनेस वाले नहीं बन जाएंगे। बोलते हैं बिजनेस एक व्यक्ति का यूजुअल ऑक्यूपेशन होता है। बोलते हैं business should be one's usual occupation. अगर आप कोई एक्टिविटी करते हैं रोजमर्रा के जिंदगी में पैसा कमाने के लिए तो फिर उसे बिजनेस बोलेंगे। एक आधी बार आपने कोई एक्टिविटी कर दी जिसमें प्रॉफिट हो गया तो बिजनेस नहीं होता। बोलते हैं infrequent isolated transactions even if if they result in profit और लॉस। एक आधी बार, इनफ्रीक्वेंट मतलब कभी कभार या आइसोलेटेड, एक आधी बार कोई ऐसा ट्रांजैक्शन हो गया जिसमें प्रॉफिट हो गया, जैसे मेरे मैंने मोबाइल फोन बेचा उसमें 1500 का प्रॉफिट हो गया, तो क्या मैं मोबाइल फोन वाला बन जाऊंगा क्या? नहीं। बोलते हैं बिजनेस क्या बोलेंगे, जो आपका यूजुअल ऑक्यूपेशन, रोजमर्रा के जिंदगी में जो आप काम करते हैं पैसा कमाने के लिए, है ना, जिसमें आपको प्रॉफिट वगैरह होता है, बिजनेस वाला वो आपके बिजनेस में आएगा। लेकिन क्या बताइए, एक आधी बार कोई ट्रांजैक्शन कर लो बिजनेस में नहीं आएगा। आगे फिर बोलते हैं तीन चीज होती है बेटा, एक होता है बिजनेस, प्रोफेशन, एम्प्लॉयमेंट। देखो अगर बच्चों को क्या लगता है कि अगर हमने ca कर लिया, मुझे बताओ ca, ca किस में आएगा, ca किस में आएगा इसमें से, बिजनेस, प्रोफेशन के एम्प्लॉयमेंट? फास्ट मुझे बताएंगे जल्दी फास्ट। ca बेटा इसमें से किस में आएगा, बिजनेस, प्रोफेशन के एम्प्लॉयमेंट? बताइए फास्ट जल्दी से। अभी आपका ना, आपकी आंखें खुलने वाली हैं कि हम कितना गलत पढ़ते हैं, हम ध्यान ही नहीं देते चीज़ों पे, है ना। तो बच्चा बोल रहा है सर ca मतलब प्रोफेशन, यहीं पे गलत हो गए तुम बेटा। ca मतलब प्रोफेशन नहीं हुआ। ca बनने के बाद व्यक्ति बिजनेस भी कर सकता है, वो प्रोफेशन में भी आ सकता है, वो एम्प्लॉयमेंट भी कर सकता है, वो डिपेंड करेगा, समझे बात। जैसे अमन गुप्ता, उसने ca बनने के बाद क्या किया, उसने अमन गुप्ता ने बोट चालू किया, उसने बिजनेस किया। तो आपको ये नहीं देखना कि व्यक्ति क्या है, वो क्या कर रहा है वो हमें देखना होता है। तो ca बनने के बाद अगर आपने बिजनेस कर रहे हो तो आपका बिजनेस में आएगा, तो आपकी बातें हम इसमें करेंगे, आपकी बातें इधर करेंगे, समझे बात क्या बोलना चाह रहा हूं। अगर मैंने बिजनेस करने के बाद, जैसे कि दर्शन जैन सर हमारे इस चैनल पे अकाउंट्स पढ़ाते हैं, दर्शन जैन सर जो है ना प्रैक्टिस करते हैं एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो अगर आप ca बनने के बाद प्रैक्टिस करते हैं, खुद का ca का फर्म है आपका, तो वो चीज प्रोफेशन में आती है, समझा। और अगर समझो ca बनने के बाद समझो मैं रिलायंस कंपनी में जॉब करता हूं, तो वो क्या आएगा, वो वाली चीज एम्प्लॉयमेंट में आएंगी। तो आपको ये नहीं करना है कि ca बोला तो प्रोफेशन, ऐसा नहीं। ca करने के बाद आप क्या कर रहे हो, व्यक्ति क्या कर रहा है, क्या खुद का अलग से बिजनेस कर रहा है तो इसकी बातें इसमें करेंगे, क्या खुद की प्रैक्टिस कर रहा है तो इसमें बातें करेंगे, क्या वो जॉब कर रहा है तो फिर उसकी बातें इसमें होगी। ये समझिए बात क्या बोलना चाह रहा हूं। अभी आप ध्यान दीजिए।
अब यहाँ पे आओ तो बोलते हैं बिजनेस का मतलब क्या है, बोलते हैं सारी की सारी एक्टिविटीज, एंटायर स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम मतलब range, entire range of activities under industry trade commerce. तो बोलते हैं आप मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड कोई काम कर रहे हो या बाइंग सेलिंग से रिलेटेड कोई काम कर रहे हो, ट्रेडिंग या कॉमर्स की कोई एक्टिविटी कर रहे हो, ये सारी एक्टिविटी बिजनेस में आती है। लेकिन प्रोफेशन क्या होता है? प्रोफेशन होता है rendering of services of a specialised nature. MCQ आता है, rendering of services of a specialised nature, ये क्या होता है आपका? ये होता है बेटा प्रोफेशन, है ना। तो बोलता है कि आप जैसे सीए बनने के बाद अगर आप एज अ सीए प्रैक्टिस कर रहे हैं वो प्रोफेशन में आएगा। डॉक्टर बनने के बाद एज अ डॉक्टर अगर आप क्या कर रहे हैं, अगर आप एज अ डॉक्टर क्या कर रहे हैं, एज अ डॉक्टर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वो प्रोफेशन में आएगा। पर समझो डॉक्टर, आपने डॉक्टर की पढ़ाई कर ली पर उसके बाद आप कोई दवाई की कंपनी में जॉब कर रहे हैं तो वो एम्प्लॉयमेंट में आएगा। ये समझ रहे बात क्या बोल रहा हूं ऐसा। तो rendering of services of a specialised nature जो आप तभी कर सकते हैं जब आपके पास प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन हो, है ना। जैसे जो प्रैक्टिसिंग सीए होता है ना, वही बैलेंस शीट पीएनएल पे साइन कर सकता है। अपन बोलते हैं ना ऑडिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो जो प्रैक्टिसिंग सीए होता है वही ये कर सकता है। जैसे दर्शन सर क्या है, प्रैक्टिसिंग सीए है, लेकिन मैं प्रैक्टिसिंग सीए नहीं हूं क्योंकि मुझे प्रैक्टिस नहीं करना है। ये कोई जबरदस्ती वाली बात थोड़ी ना है, सबका अपना अपना इच्छा है। तो मेरे पास क्या प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन है लेकिन मैं प्रैक्टिस नहीं करता, तो मेरा जो है मैं प्रोफेशन में नहीं आऊंगा। ये समझ रहे बात में क्या बोलना चाह रहा हूं ऐसा, ठीक है। आगे नेक्स्ट फिर क्या बात आती है, इधर चेक करो। बोलते हैं कि based on prescribed qualification as per a professional body that also prescribes code of conduct. बोलते हैं कि देखो हमें हमारा क्वालिफिकेशन किसके हिसाब से लेना पड़ता है, आईसीएआई। तो हमारा प्रोफेशनल बॉडी कौन है, आईसीएआई। और आईसीएआई हमें कोड ऑफ कंडक्ट देता है, वो बताएगा रूल्स रेगुलेशन कि आप सीए बनने के बाद जब प्रैक्टिस करोगे तो आपको आपका बिहेवियर कैसा होना चाहिए, है ना। मतलब ऑब्वियसली सब एकदम क्या बोलते हैं, हर चीज़ में नहीं बताता, कुछ कुछ चीज़ों में बता दे कि आपको क्या रूल्स रेगुलेशन फॉलो करने चाहिए, तो फॉलो करने पड़ेंगे, ठीक है। और एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, जब आप किसी के अंडर काम कर रहे हैं, under a contract of employment, या आपके किसी में आता है एम्प्लॉयमेंट में। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, बोलते हैं मोड ऑफ एस्टैब्लिशमेंट। बोलते हैं बिजनेस कैसे चालू होता है, वो एंटरप्रेन्योर का खुद का डिसीजन है, और जो भी प्रकार का बिजनेस चालू कर रहे हैं उसमें जो लीगल फॉर्मेलिटी लगेंगी उसको आप पूरा करके बिजनेस चालू कर सकते हैं। जैसे अगर आपको कंपनी बनानी है तो कंपनीज एक्ट को फॉलो करके इनकॉर्पोरेशन करना पड़ेगा। अगर आपको एलएलपी बनाना है तो एलएलपी एक्ट को फॉलो करके उसका इनकॉर्पोरेशन करना पड़ेगा, ऐसा। तो एंटरप्रेन्योर के डिसीजन पे डिपेंड करता है, और अगर कोई लीगल फॉर्मेलिटी है तो वो पूरी करके आप एस्टेब्लिश कर सकते हो अपना बिजनेस, ऐसा। प्रोफेशन कब चालू कर सकते हैं, सबसे पहले आपके पास मेंबरशिप होनी चाहिए किसी प्रोफेशनल बॉडी की। जैसे आईसीएआई का मेंबर कैसे बन सकते हैं, सीए की सारी एग्जाम्स पास करके, आर्टिकलशिप पूरा करके आप मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं आईसीएआई का मेंबर हूँ। जो भी व्यक्ति अपने आप को चार्टर्ड अकाउंटेंट बोलता है वो मेंबर होना ही चाहिए आईसीएआई का, तभी वो खुद को चार्टर्ड अकाउंटेंट बोल सकता है। तो मैं सीए हूँ, यस, मतलब कि मैं मेंबर हूँ आईसीएआई का। लेकिन अगर मुझे प्रैक्टिस करना है तो मुझे उसके लिए आईसीएआई से सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस लेना पड़ता है। मतलब कि मुझे मेंबर होने के साथ साथ मेरे पास सीओपी, मेरे पास क्या होना चाहिए, मेंबर होने के साथ साथ मेरे पास सीओपी सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस भी होना चाहिए। अगर मैं मेंबर होने के साथ साथ सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस भी है अगर मेरे पास, तो ही मैं प्रैक्टिस कर पाऊंगा, वरना नहीं कर पाऊंगा। तो दर्शन सर के पास मेंबरशिप भी है, सीओपी भी है। मैंने सीओपी नहीं लिया, ये हमारे पास ऑप्शन होता है, जब लेना है तब ले लो, जब नहीं लेना है मत लो। पर अगर सीओपी चाहिए तो उसकी कुछ फीस रहती है जो हर साल देनी पड़ती है। तो मुझे प्रैक्टिस करना ही नहीं था तो मैंने सीओपी लिया ही नहीं, कोई जबरदस्ती थोड़ी ना है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, फिर बात आती है एम्प्लॉयमेंट, है ना। एम्प्लॉयमेंट देखेंगे यहाँ पे, बोलते हैं एम्प्लॉयमेंट क्या है, लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट और सर्विस अग्रीमेंट। ये क्या होता है बताइए, लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट या सर्विस अग्रीमेंट, है ना। चलो तो अब ये क्या होता है बात बताओ, आपका जॉब कैसे चालू होगा? तो जिस कंपनी में आप जॉब करते हैं, जब आपको वो लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट देगा तो आपका जॉब पक्का हो गया, मतलब जॉब चालू हो गया ऐसा। आगे सोर्स ऑफ लाइवलीहुड, बिजनेस करके हम क्या कमाते हैं, बिजनेस करके हम क्या कमाते हैं, बोलते हैं बिजनेस करके हम कमाते हैं प्रॉफिट, है ना। प्रोफेशन करके क्या कमाते हैं, हमें प्रोफेशन करके मिलता है बेटा प्रोफेशनल फीस। एंड एम्प्लॉयमेंट करके हम क्या कमाते हैं, एम्प्लॉयमेंट करके हमें मिलते हैं वेजेस या सैलरी, ठीक है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, फिर बात आती है प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन। बोलते हैं क्या बिजनेस करने के लिए कोई क्वालिफिकेशन होना चाहिए तो बिजनेस कर सकते हैं? बोलते हैं नहीं, बिजनेस करने के लिए कोई भी प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है। पर क्या अगर आपको एज अ सीए प्रैक्टिस करना है तो क्या एज अ सीए प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए? Yes, it is strictly prescribed. क्या एम्प्लॉयमेंट करने के लिए कोई क्वालिफिकेशन, कोई एजुकेशन की ज़रूरत है? बोलते हैं ये डिपेंड करेगा जॉब टू जॉब बेसिस पे, ठीक है। किसी किसी में ज़रूरत होती है, किसी किसी में नहीं होती, राइट। आगे फिर एथिकल गाइडेंस, मतलब आप क्या मॉरल वैल्यूज फॉलो करेंगे, क्या संस्कार फॉलो करेंगे काम करते वक्त, क्या रूल्स रेगुलेशन फॉलो करेंगे। बोलते हैं बिजनेस में उधर डिपेंड करेगा फाउंडर के वैल्यूज कैसे हैं। प्रोफेशन में जो प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट होगा उस पर डिपेंड करेगा कि हमारा आईसीएआई ने हमको क्या कोड ऑफ कंडक्ट दिया वो फॉलो करना पड़ेगा। जॉब में जो हमारा एम्प्लॉयर हमें रूल्स रेगुलेशन बोलेगा वो फॉलो करने पड़ते हैं। नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट, बोलते हैं बिजनेस करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा सब्सटैंशियल रिक्वायरमेंट होती है पैसों की, सब्सटैंशियल पैसा लगता है बिजनेस चालू करने के लिए। लेकिन प्रोफेशन के लिए क्या लगता है आपको, थोड़ा बहुत ही पैसा लगता है। जैसे अगर आपको सीए का सीए का प्रैक्टिस करना है तो क्या रास्ते पे चालू हो जाओगे क्या, पेड़ के नीचे? नहीं, आपको उसके लिए ऑफिस बनाना पड़ेगा। लॉयर के लिए शब्द यूज होता है चेंबर, लॉयर के लिए चेंबर शब्द यूज होता है। डॉक्टर का ऑफिस होता है क्या, डॉक्टर का क्लिनिक होता है। तो आपको ऑफिस, चेंबर, क्लिनिक बनाना पड़ सकता है प्रोफेशन के लिए। लेकिन जॉब में, एम्प्लॉयमेंट में आपको खुद का कुछ भी खर्चा करना नहीं है, हमारे कंपनी जहां पे काम कर रहे हैं वो सारा खर्चा करते हैं।
नेक्स्ट आता है पर्सनल ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी मतलब फ्रीडम। बोलते हैं बिजनेस में सबसे ज़्यादा फ्रीडम होता है आपके पास, प्रोफेशन में थोड़ा बहुत फ्रीडम होता है क्योंकि आईसीएआई के रूल्स रेगुलेशन फॉलो करके काम करना पड़ेगा, लेकिन जॉब में कोई भी फ्रीडम नहीं होता, मतलब जो हमारा बॉस बोलेगा वो वाला काम करना होता है। नेक्स्ट फिर बात आती है मोटिव। हम क्यों करते हैं बिजनेस? भैया पैसा कमाने के लिए, इकोनॉमिक अचीवमेंट। हम जॉब क्यों करते हैं? अगेन पैसा कमाने के लिए, लाइवलीहुड मतलब पैसा कमाने के लिए। पर प्रोफेशन क्यों करते हैं? पैसा कमाने के लिए नहीं, याद रखेंगे। हम सीए क्यों बन रहे हैं? पैसा कमाने के लिए नहीं, service, service to the client. बोलते हैं डॉक्टर, डॉक्टर क्यों बनता? बोले लोगों को सर्विस देने के लिए, और क्या, वो तो पैसा आ गया साथ में, वो बात अलग है, पर मोटिव क्या है बताओ? सर्विस करना है हमारे लोगों को, ठीक है। आगे नेक्स्ट फिर बात आता है सर्टनटी ऑफ इनकम। कितना इनकम कमाएंगे ये नहीं, हम कमाएंगे या नहीं ये पूछ रहा है, समझा? तो बोलते हैं लीस्ट सर्टनटी, सबसे कम सर्टनटी होती है बिजनेस में, हमको पता ही नहीं पहले से कि इनकम कमा पाएंगे कि नहीं। प्रोफेशन में थोड़ी बहुत सर्टनटी होती है कि यार अगर चलो प्रैक्टिस चालू किया से कि चलो थोड़ा बहुत तो कमा ही लूंगे, पर सबसे ज़्यादा सर्टनटी कहाँ होती है इनकम की? सर्टनटी मतलब अमाउंट नहीं बोल रहा, सर्टनटी मतलब कमाएंगे, कमाएंगे कि नहीं। बोलते हैं जॉब करोगे ना तो सबसे ज़्यादा सर्टनटी है कि हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट आपको मिलना ही मिलना है, क्योंकि पहले ही कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है आपके जॉब के कि आपका सैलरी क्या होगा, ऐसा। बोलते हैं स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर। क्या बताइए? स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर मतलब कब तक बिजनेस करेंगे पहले से बता सकते हैं क्या? बोलते नहीं, अनसर्टन। बोलते हैं बिजनेस हम कब कब तक करेंगे ये कोई पक्की बात नहीं, हम पहले से नहीं बोल सकते कि 10 साल तो बिजनेस करूंगा, हो सकता है 2 साल में बिजनेस को बंद करना पड़े, राइट। आगे प्रोफेशन में थोड़ा बहुत सर्टन होता है कि हम जब प्रैक्टिस चालू करेंगे तो कम से कम 4-5 साल तो चलाएंगे, और जॉब में भी पहले से कॉन्ट्रैक्ट में डिटरमिंड होता है कितने समय के लिए आपको काम करना है। नेक्स्ट दिन आता है सक्सेशन। क्या मैं मेरे बिजनेस को हमारे रिलेटिव्स को, हमारे आ, क्या बताइए, हमारे मतलब किसी को भी हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं बिजनेस की ओनरशिप? Yes possible. क्या ऐसा हम प्रोफेशन में कर सकते हैं क्या? जैसे दर्शन जैन, दर्शन सर जो है वो छोटू दर्शन को, दर्शन सर जो है वो छोटू दर्शन को अपना सीए का प्रोफेशन ट्रांसफ़र कर सकते हैं क्या? बोलेंगे कि छोटू छोटू दर्शन तू पढ़ाई मत कर, तू ये डिग्री मेरी रख ले, ऐसा होता क्या? ऐसा थोड़ी होता है। बोलते हैं यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। क्या जॉब में ऐसा होता क्या? समझो बेटा, रिलाय अब हमारे जो प्रणव सर हैं उनका विप्रो में, प्रणव सर जो है विप्रो में समझो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे, तो क्या अपने बच्चे को बाद में जब उनका बच्चा बड़ा हो जाएगा उसको भी सीएफओ बना देंगे क्या? ऐसा होता क्या? बोलते हैं वहां पे भी सक्सेशन पॉसिबल नहीं है। कहाँ पे पॉसिबल है? सिर्फ बिजनेस में। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट बात, फिर आपको एमसीक्यू आता है, एक ऐसा स्टेटमेंट बताइए, आपको एमसीक्यू पूछेगा, एक ऐसा स्टेटमेंट बताओ जो डिस्टिंग्विश, जो डिफरेंस बताता है, ऐसा स्टेटमेंट बताओ बेटा जो डिफरेंस बताता है बिजनेस एंड एंटरप्रेन्योर में। बेटा पहले तो वीडियो को लाइक करेंगे, बहुत सारे फुकड़चंद लोग होते हैं क्लास में।
इस बार कितने, एक बार चेक कर लेता हूँ मैं, 440 बच्चे फुकट चंदे हमारे क्लास में अभी फिलहाल, है ना। हाँ, जो सिर्फ वीडियो देख रहे हैं उन्होंने अभी तक लाइक ही नहीं किया। कैसे लोग हो यार, हैं, अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक करें वीडियो को, है ना, और आपको अच्छा नहीं लगता है तो आप क्या करें, निकल जाए बेटा मेरे नज़रों के सामने से। चलिए तो, <laughs> तो सबसे पहला क्या बताओ, statement that distinguishes business from businessman from entrepreneur. बोलते हैं जनरली बिजनेसमैन एंटरप्रेन्योर सेम ही होता है, लेकिन अगर डिफरेंस पूछे तो जनरली एंटरप्रेन्योर शब्द तब यूज किया जाता है जब कोई व्यक्ति एक बिजनेस करता है एकदम नए इनोवेटिव आइडिया के साथ। Generally entrepreneur seek out new opportunities and pursue innovative business ideas. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, फिर आता है बेटा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑफ बिजनेस। बोलते हैं पहला कैरेक्टरिस्टिक होता है कि बिजनेस कैसा होता है। बोलते हैं business is a job seeker, not job seeker नहीं, बोलते हैं business is a job creator not a job seeker, ठीक है ना, not a job seeker. Seeker मतलब क्या, ढूंढना, जिसे ढूंढता हूं मैं हर घड़ी, मिली नहीं मुझे है कहीं, मुझके प्यार पर हो यकीन वो लड़की है कहाँ। बोलते हैं देखो क्या कि बोलते हैं जॉब, हम बिजनेस चालू करके जॉब ढूंढते नहीं हैं, हम जॉब देते हैं दूसरों को। बोलते हैं business is a job creator not a job seeker, ठीक है। आगे फिर एमसीक्यू आ सकता है बेटा कि बिजनेस जो है it provides momentum to economic growth. बोलते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होता है, जब हमारे कंट्री के जीडीपी की वैल्यू बढ़ती है इसे बोलते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ। लेकिन जब हमारे इकोनॉमी में हमारा इकोनॉमी की कैपेबिलिटीज डेवलप हो रही है, पहले हमारे इकोनॉमी में मोबाइल फोन नहीं बनते थे, अब बन पा रहे हैं। बोलते हैं जब हमारे इकोनॉमी की कैपेबिलिटीज बढ़ रही है, जब हमारे इकोनॉमी में लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ सुधर रही है, इसे बोलते हैं बेटा इकोनॉमिक डेवलपमेंट। याद रखेंगे, मैं इस पे एमसीक्यू पूछने वाला हूं आपको, ठीक है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट अलग अलग चीज है। बोलते हैं बिजनेसेस के वजह से ही economic growth and economic development हो सकता है। फिर बात आती है इन्वेस्टमेंट इंटेंसिव। बोलते हैं काफी ज्यादा पैसा, सब्सटैंशियल पैसा लगता है बिजनेस को चालू करने के लिए। बोलते हैं जेस्टेशन एंड अनसर्टेनिटी। बोलते हैं बिजनेस चालू करने का क्या जेस्टेशन होता है, अनसर्टेनिटी। बोलते हैं क्या जब बिजनेस चालू करेंगे तुरंत प्रॉफिट होगा, जरूरी है? बोलते हैं नहीं, यह अनसर्टन है। बोलते हैं बहुत बार बिजनेस चालू करने के बाद ऐसा होता है कि छह महीने तक कुछ प्रॉफिट ही ना हो और फिर छह महीने बाद प्रॉफिट चालू हुआ, तो छह महीना हो जाएगा जेस्टेशन पीरियड। जितना समय आपको लगता है आपके बिजनेस में पहली बार प्रॉफिट कमाने के लिए, उसे जेस्टेशन पीरियड बोलते हैं। हर प्रकार के बिजनेस में कुछ ना कुछ जेस्टेशन या अनसर्टेनिटी होती है। नेक्स्ट बोलते हैं बिजनेस एक systematic organised efficiency oriented activity है। ये कभी कभार आपने एक एक आधी बार कोई ट्रांजैक्शन कर लिया वो बिजनेस नहीं होता। बोलते हैं बिजनेस जो है ये एक क्या होता है, ये एक ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड पर्पसफुल एक्टिविटी होती है। हम बिजनेस क्यों करते हैं? प्रॉफिट कमाने के लिए, लोगों के वेलबींग के लिए एंड हमारे प्लेनेट के सस्टेनेबिलिटी के लिए, है ना। तो बिजनेस का क्या सिर्फ एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, एमसीक्यू आता है।
कि बिजनेस का सिर्फ एक ही ऑब्जेक्टिव है, बोलते हैं गलत, बिजनेस के मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। ये एमसीक्यू आता है बेटा, ठीक है ना, याद रखेंगे। बिजनेस का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, नहीं, मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स। नेक्स्ट बोलते हैं बिजनेस और सोसाइटी जो है क्या ये इंडिपेंडेंट है? क्या बिजनेस एंड सोसाइटी इंडिपेंडेंट है? बोलते हैं नहीं, बोलते हैं बिजनेस एंड सोसाइटी जो है ना बेटा ये इंटरडिपेंडेंट होता है। बिजनेस एंड सोसाइटी क्या होता है? ये इंटरडिपेंडेंट होता है। बोलते हैं बिजनेस को फैक्टर्स, बिजनेस को इनपुट चाहिए तो सोसाइटी से मिलेंगे। अब इनपुट को प्रोसेस किया, आउटपुट बनाया, अब आउटपुट का करूं क्या, हलवा बनाऊं, आउटपुट को बेचूंगा ना कस्टमर को, तो सोसाइटी से इनपुट मिलता और सोसाइटी को ही आउटपुट बेचना पड़ता। मतलब कि सोसाइटी को चीजें चाहिए तो बिजनेस पे डिपेंडेंट है, बिजनेस को चीजें चाहिए तो सोसाइटी पे डिपेंडेंट है, इसलिए दोनों एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है। आगे नेक्स्ट पॉइंट आता है बेटा the performance of business. Next point आता है आपका कि बिजनेस का परफॉर्मेंस प्राइवेट सेक्टर में हम कैसे मेजर करते हैं। इसमें बच्चा कस्टमर सेटिस्फैक्शन को टिक मारता है, दनादन फटके लगाऊंगा। बेटा क्या हम कस्टमर सेटिस्फैक्शन को मेजर कर सकते हैं क्या? क्या हम कस्टमर सेटिस्फैक्शन को मेजर कैसे करेंगे? अब बच्चे बोलते हैं sir economics chapter two unit two cardinal approach utility, फिर से फटके लगाएंगे बेटा। बेटा वहां पे बहुत सारे अजम्पशंस होते हैं तब जाके वो यूज होता है। तो क्या मेजर कर सकते हैं क्या सच में सेटिस्फैक्शन को? नहीं, मतलब हमें मेजर करना है तो क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट को मेजर कर सकते हैं। बोलते हैं प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से मेजर किया जाता है बिजनेस के परफॉर्मेंस को प्राइवेट सेक्टर में, याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, इसके बाद फिर आप बात आती है बेटा ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस, ध्यान देंगे। और अगला क्या है, ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस, ध्यान दो प्लीज। यस, यहां तक बात समझ में आ गई तो जल्दी से लाइक ठोक डालेंगे। ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस देखेंगे जल्दी। नेक्स्ट देखते हैं, चार ऑब्जेक्टिव्स हैं और मेजर मतलब economic, organic, social and legal, ethical, environmental. देखेंगे जल्दी। जो भी ऑब्जेक्टिव आपका पैसा कमाने से रिलेटेड होता है वो आपका होता है बेटा इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव। जो भी ऑब्जेक्टिव आपका है ना बेसिक सर्वाइवल, ग्रोथ, हेल्थ के से रिलेटेड होता है, बिजनेस के सर्वाइवल से रिलेटेड है, वो होता है ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव। इसमें एक सवाल आता है fitness of human resource, fitness of human resource ये कैसा ऑब्जेक्टिव है आपको पूछेगा, बोलना बेटा ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव, ठीक है। जो भी आपका ऑब्जेक्टिव पैसा कमाने से रिलेटेड है, सेल बढ़ना चाहिए, प्रॉफिट बढ़ना चाहिए। इकोनॉमिक वैल्यू एडेड, ये भी पैसा रिटर्न से रिलेटेड होता है, लेकिन क्या कंजर्वेशन ऑफ हेरिटेज ये पैसा कमाने से रिलेटेड है? नहीं, तो ये इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव होगा नहीं, ठीक है। आगे फिर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी सोसाइटी के प्रति भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि कम्युनिटी, हमारे आसपास के जो लोग हैं उनके लिए हम सर्विस करें, डोनेशंस वगैरह करें, चैरिटी करें। हेरिटेज कंजर्वेशन किस में आता है? हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में। नेक्स्ट लीगल एथिकल एनवायरमेंटल, बोलते हैं जो भी हम लॉ लॉ गवर्नमेंट बनाता है उसको in letter and spirit follow करना चाहिए, मतलब सिर्फ नाम पूर्ता फॉलो नहीं करना है, सच में फॉलो करना है अपनी हरकतों में। आपकी ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, आप जो भी काम करते हैं लोगों, आपके कस्टमर्स को, आपके लोगों को पता होना चाहिए आपके काम करने का तरीका, है ना।
बोलते हैं ऑनेस्टी, इंटेग्रिटी, आपको ग्रीन टेक्नोलॉजी यूज़ करनी चाहिए, है ना। आपको जो है वेस्ट जो है, जो भी कचरा वगैरह निकलेगा फैक्ट्री से, उसको बराबर से हैंडल करना चाहिए, ऐसे पानी में फेंकना नहीं चाहिए उसको। आपको एयर वाटर सॉइल को प्रिजर्व करना चाहिए। ये आता है आपका legal, ethical and environmental objective में। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बात आते हैं बेटा फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, दनादन देखेंगे। आइए फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन पहला देखेंगे। पहला फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन बेटा होता है सोल प्रोप्राइटरशिप। बोलते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप क्या है, ध्यान दीजिए। चलिए हाँ बेटा, रैशनैलिटी क्या होता है ऑलरेडी मैंने पहले बता दिया है, कृपया जाके पहले जाके देख लो आप। चलिए अब बात आती है आज के सेशन में बताया है। चलो बोलते हैं forms of business organisation, please ध्यान देंगे। बोलते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप, बोलते हैं a business organisation which is started, है ना, which is started and owned by a single person using his own funds. ये क्या होता है सोल प्रोप्राइटरशिप। तो जब हम कोई बिजनेस को चालू करते हैं, जिस जो एक सिंगल व्यक्ति ने चालू किया अपने बिजनेस को, वो क्या होता है सोल प्रोप्राइटरशिप, है ना। ये ये आपको एमसीक्यू आ सकता है, dash is the easiest and the earliest form of business. क्या बोलेंगे सोल प्रोप्राइटरशिप। बोलते हैं जो हमारा सोल प्रोप्राइटर, जो सिंगल ओनर होता है बिजनेस का, उसे हम उस बिजनेस का वन पर्सन बैंड बोलते हैं। जैसे बैंड में क्या होता है, बैंड में एक गिटार बजाने वाला, एक गाना गाने वाला, एक ड्रम्स बजाने वाला होता है। बोलते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप ऑर्गेनाइजेशन में जो सिंगल ओनर है ना, वही सारी चीजें करता है ना, तो इसलिए वो वन पर्सन बैंड है, वो इकोनॉमिक हीरो है, वो अपने दुकान का खुद ही हीरो है, ठीक है ना। बोलते हैं ऑटोनॉमस इंडिविजुअल है, मतलब वो इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल है, वो खुद का खुद मालिक है, उसको जो सही लगेगा वो करेगा। तो ये इसका मेरिट है, ये अच्छी बात है इसकी। बोलते हैं कि सोल प्रोप्राइटरशिप में मेरिट्स अच्छी बातें क्या है, बोलते हैं यहाँ पे ऑटोनॉमी होती है, वंस ओन बॉस, हमको जो सही लगेगा हम वो करेंगे, है ना। फिर इसमें एग्जाम्पल में मैंने आपको बताया था, जैसे कि तारक मेहता के उल्टा चश्मा में जो अब्दुल भाई है, उनका क्या है बताऊं, उनकी शॉप होती है ऑल इन वन शॉप, है ना। तो जनरली बोलते हैं वो भी क्या है, वो भी सोल प्रोप्राइटरशिप का ही एग्जाम्पल है, करेक्ट। अब अगर समझो वहां पे आसपास के सोसाइटी वालों को कोई भी चीज़ चाहिए तो तुरंत अब्दुल भाई को कॉल करते हैं और तुरंत घर पे आ जाता है। मतलब कि ये जो जनरली ये जो छुटपुट दुकानें होती हैं, इनका जो है विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, ये पर्सनलाइज्ड सर्विसेज दे सकते हैं। अभी ऐसा अमेजोन वाले को आप बोलोगे क्या, अमेजोन वाले का मालिक आएगा क्या आपके घर पे डिलीवरी देने, है ऐसा होता क्या? जेफ बेजोस आ रहा आपके घर पे, बोले तुमने क्या मंगाया, बोले मोबाइल का कवर मंगवाया, तो जेफ बेजोस आ रहा घर पे देने। बोलते हैं वहाँ पे पर्सनलाइज सर्विसेज देना मुश्किल है, पर सोल प्रोप्राइटरशिप में पर्सनल सर्विसेज देना पॉसिबल है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, फिर आता है सक्सेशन ऑफ ओनरशिप पॉसिबल।
मतलब क्या हम, अगर हमारा जैसे अब्दुल भाई का कोई बेटा है तो क्या वो अपने बेटे को वो ट्रांसफर कर सकता है क्या बिजनेस का ओनरशिप? बिल्कुल कर सकता है। अपने वाइफ को कर सकता है, कर सकता है। अपने भाई बहन को कर सकता है, कर सकता है। अपने दोस्तों को कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। जिसको चाहे उसको ट्रांसफर कर सकते हैं बिजनेस का ओनरशिप। आगे फिर बात आता है इसका लिमिटेशन, मतलब कमियां क्या है। इसकी कमी है सोल प्रोवाइडर ऑफ कैपिटल। बोलते हैं कि ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वो एक लिमिट के ऊपर एक पॉइंट से ज़्यादा ग्रो नहीं कर पाते, क्योंकि इनमें ज़्यादा ग्रो करने के लिए पैसा लगता, और चूंकि ये अकेला व्यक्ति है जिसने बिजनेस को चालू किया है तो बहुत ज़्यादा लोग पैसा कंट्रीब्यूट करने के लिए होते नहीं है, इसलिए एक समय तक इसकी, एक पॉइंट तक इसकी ग्रोथ लिमिट हो जाती है। बोलते हैं इसमें जो है ना एक अकेला व्यक्ति है जो ओनर है, तो जब प्रॉफिट होंगे तो उसको मिलेंगे, पर जब लॉस होंगे तो उसको अकेले को झेलना पड़ता है। सोल बेरर ऑफ रिस्क, पूरे बिजनेस करने के रिस्क को अकेले को झेलना पड़ता है। बोलते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अनलिमिटेड लाइबिलिटी क्या होता है बताइए? अनलिमिटेड लाइबिलिटी क्या होता है? फास्ट। अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब है बेटा कि जब समझो अगर लाइबिलिटी ज़्यादा हो जाती है, अगर लाइबिलिटी ज़्यादा हो जाती है एसेट से, है ना, तो हमारे सोल प्रोप्राइटर के जो पर्सनल एसेट्स है उनको भी बेच के लाइबिलिटी को रिपे किया जाता है। तो यहाँ पे अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, मतलब जितने बिजनेस के एसेट्स हैं अगर उससे ज़्यादा लाइबिलिटी हो जाती है तो क्या होगा, ओनर के पर्सनल एसेट्स को भी फिर बेचा जाएगा बिजनेस के लाइबिलिटी को रिपे करने के लिए। इसे बोलते हैं अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अगला आता है fate as a going concern, मतलब कि किस्मत। हम जनरली अकाउंटिंग में ऐसा अज्यूम करते हैं कि हर एक ऑर्गेनाइजेशन गोइंग कंसर्न है कि वो फोरसीएबल फ्यूचर तक चलते जाएगा, चलते जाएगा, चलते जाएगा। पर क्या सोल प्रोप्राइटरशिप भी अन, क्या बताओ जीवन भर है ना, जिंदगी भर बस चलते जाएगा? बोलते हैं नहीं, इसकी जो किस्मत है, किस्मत as a going concern, fate as a going concern, इस ऑर्गेनाइजेशन की किस्मत डिपेंड करती है ओनर के लाइफ पे, ओनर के हेल्थ पे। अगर ओनर की हेल्थ खराब हो गई, ओनर का लाइफ चला गया, तो ये बिजनेस भी फिर कौन चलाएगा? ये इसका लिमिटेशन है। आगे देखेंगे नेक्स्ट। फिर बात आता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, चेक करेंगे जल्दी। चलो अगला क्या है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, प्लीज ध्यान दीजिए। बोलते हैं एच यू एफ, बोलते हैं एच यू एफ, बोलते हैं it is a, it is H U F is form automatically by by members of common ancestry. Common ancestry, ancestry मतलब कॉमन फैमिली है ना, कॉमन एंसेस्ट्री मतलब कॉमन फैमिली। जैसे कि बेटा सलमान खान शाहरुख खान है ना, जैसे कि सलमान खान शाहरुख खान, देखो ना दोनों का सरनेम सेम है, तो क्या सेम फैमिली के हो गए क्या ये? ऐसा होता क्या? सिर्फ सरनेम सेम होने से दोनों सेम फैमिली के हो जाएंगे? जैसे शिल्पा शेट्टी सुनील शेट्टी, हाँ भाई बहन, ऐसा होता है क्या? नहीं, ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता। कॉमन एंसेस्ट्री मतलब सलमान खान के फैमिली वाले सलमान खान के एच में आएंगे, शाहरुख खान के फैमिली वाले इसके एच में आएंगे। सिर्फ सरनेम सेम होने से सेम फैमिली थोड़ी ना हो जाती है, ठीक है ना बात। आगे नेक्स्ट, अब आएंगे वापस।
तो it is formed automatically, है ना, by members of common ancestry. लेकिन एक मैंने एक गड़बड़ कर दी ना, गड़बड़ क्या कर दी मुझे बताओ कि एच यू एफ जो होता है बेटा वो सलमान खान शाहरुख खान नहीं बना सकते, क्योंकि एमसीक्यू आता है कि एच यू एफ जो है वो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, मतलब इसमें बुद्धिस्ट जैन पारसी सिख फैमिली वाले लोग एच यू एफ बना सकते हैं, लेकिन सलमान खान शाहरुख खान नहीं बना पाएंगे, ये एमसीक्यू आता है, क्योंकि मुस्लिम्स के लिए ये क्या बताइए एच यू एफ का सिस्टम नहीं होता है। तो कोई बात नहीं, ऐसा कोई ये कोई गलत बात नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो अगर समझो इनको अगर बनाना है अलग से अपना कोई ऑर्गेनाइजेशन, वो पार्टनरशिप फर्म बना सकते हैं। ये बस एडिशनल एक फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन दिया हुआ है हिंदूज के लिए बस, और कुछ नहीं, ठीक है। आगे फिर बात करते हैं कि आ, तो ये कॉमन फैमिली के लोग होते हैं जो बना सकते हैं क्या एच यू एफ। नेक्स्ट बोलते हैं मेंबर्स ऑफ एच यू एफ को क्या बोलते हैं, बोलते हैं मेंबर्स ऑफ एच यू एफ को बोलते हैं को पार्सनर्स, है ना, को पार्सनर्स याद रखेंगे। फिर बोलते हैं जो सीनियर मोस्ट मेल या फीमेल मेंबर होता है फैमिली का, वो फैमिली का वो एच यू एफ का करता होता है। बोलते हैं एच यू एफ को एक सेपरेट एंटिटी माना जाता है, कहां पे, सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ इनकम टैक्स एक्ट के अंदर। मैंने मेरे रेगुलर क्लासेस में आपको समझाया भी था, मैंने मेरे रेगुलर क्लासेस में आपको समझाया भी था कि इनकम टैक्स में कैसे टैक्स की बचत होती है एच यू एफ बनाने से, टैक्स की बचत होती है। अभी नहीं जा सकते उसमें, सिर्फ याद रखेंगे इसका सेपरेट एंटिटी स्टेटस किस में है, सिर्फ इनकम टैक्स के नजरों में। वैसे सेपरेट एंटिटी नहीं होता ये, वैसे इसका सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होता है, सिर्फ इनकम टैक्स के नजरों में ये सेपरेट इनकम सेपरेट एंटिटी होता है। ओके, बोलते हैं एच यू एफ कौन से प्रकार की इनकम नहीं कमा सकता। बेटा एच यू एफ क्या है, ये ग्रुप ऑफ फैमिली मेंबर्स है। एच यू एफ थोड़ी ना जाके जॉब करेगा कहीं, अरे कोई पर्टिकुलर फैमिली मेंबर जाके जॉब कर सकता है, एच यू एफ थोड़ी ना जॉब करेगा जाके। तो एच यू एफ जो है वो सैलरी इनकम नहीं कमा सकता, याद रखेंगे। कैनॉट अर्न सैलरी, क्या बताइए, हाँ, cannot earn income from salary. बोलते हैं grand father father grand children, बोलते हैं थ्री सक्सेसिव जनरेशन, याद रखेंगे three successive generation of an undivided family is H U F. ये एमसीक्यू आता है, ठीक है ना। इसमें पूछते हैं which of the following is incorrect, आपको बोलेंगे फोर सक्सेसिव जनरेशन, नहीं, three successive generation of undivided family is H U F. इसके लिए कौन सा लॉ पढ़ना पड़ता है हमें, इसके लिए पढ़ना पड़ता है हमें Hindu succession act, Hindu succession act 1956, तो याद रखेंगे, ठीक है। ओके आगे सर, सोल प्रोप्राइटरशिप के लिए कोई एक्ट नहीं है क्या? नहीं, इसके लिए कोई एक्ट नहीं होता अलग से, इसके लिए कोई एक्ट नहीं होता बेटा अलग से, ठीक है ना। आगे नेक्स्ट, समझ में आ गया। नेक्स्ट अब बात करेंगे मेरिट्स, किसके मेरिट्स, एच यू एफ के, है ना। इसकी अच्छी अच्छी बातें क्या है, बोलते हैं कि इसमें क्या है ना कि जैसे ही कोई व्यक्ति हिंदू फैमिली में बॉर्न करेगा अपने आप उसका मेंबर बन जाता है, समझ रहे हैं? मतलब कि जैसे पार्टनरशिप में नहीं क्या अलग से पार्टनरशिप में पार्टनर्स को एडमिट करो, ये सब टाइम पास नहीं होता यहाँ पे। बोले ये सब यहाँ पे टाइम पास नहीं होता। बोले जैसे ही जन्म लिया हिंदू फैमिली में और अगर उनका एच एफ बनाए तो अपने आप मेंबर बन जाते। बोले बोले फैमिली पूल ऑफ रिसोर्सेज, जब भी पैसों की जरूरत है तो चूंकि यहाँ पे पूरी फैमिली इन्वॉल्व है बिजनेस में तो सब लोग मिल के पैसा लगा सकते हैं। सोल प्रोप्राइटरशिप में क्या था, अकेला ओनर था, यहाँ पे पूरा फैमिली मिल के, फैमिली पूल मतलब सब मिल के पैसा लगा सकते हैं। सोशल कैपिटल बोलते हैं कि समझो अगर हमारी पांच दुकानें हैं, एक दुकान में चाचा बैठते हैं, एक में दादाजी बैठते हैं, एक में बड़े पापा बैठते हैं, है ना, एक में भैया बैठते हैं, तो सबको एक दूसरे पे विश्वास होता है, एक इंस्टेंट ट्रस्ट इज डेवलप्ड, क्योंकि सब घर वाले ना, कोई गलत थोड़ी ना करेगा बेटा, वो तो बाद में पता चलता है कि घर वाले भी गलत कर सकते हैं, लेकिन जनरली स्टार्टिंग में तो ऐसे ही होता है कि एक दूसरे पे विश्वास होता ही है, ठीक है ना। हाँ, पर सारे घर वाले ऐसे नहीं होते, ठीक है ना, कोई दिल पे नहीं लेगा, है ना, कोई बोला सर ऐसा कैसे बोल दिया, हाँ, सारे घर वाले ऐसे नहीं होते बेटा, <laughs> सबके घर वाले अच्छे होते हैं, कभी कभार ऐसा हो जाता है। चलो जान दो आगे। बोलते हैं डिसीजन मेकिंग इज क्विक, क्या बताइए, डिसीजन मेकिंग इज क्या बताइए, क्विक। तो बोलते हैं यहाँ पे चूंकि हमारा कर्ता जो होता है, कर्ता वो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है, कर्ता जो है वो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है, तो कर्ता की बातों को जनरली सब लोग तुरंत मान लेते हैं, तो जो भी डिसीजन ले, लेना होता है कर्ता ले लेता है, सब मान लेते हैं। बोलते हैं सक्सेशन ऑफ ओनरशिप, बोलते हैं क्या हम एक, एक को पार्टनर अपना शेयर दूसरे को शेयर कर, दूसरे को ट्रांसफर कर सकते हैं? हाँ, पर वो सेम फैमिली में चलेगा, अब किसी बाहर वाले को अपना शेयर ट्रांसफर नहीं कर सकते एच एफ का, ठीक है। तो विद इन फैमिली जो है सक्सेशन पॉसिबल है। नेक्स्ट, इसका लिमिटेशन देखो, बोलते हैं family members are automatic co owners by birth. अब ये लिमिटेशन क्या है इसमें, इसमें लिमिटेशन ये है, जैसे कि समझो गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स, जैसे कि गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स, समझो गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स जो है ना, समझो कि ये एच एफ है एग्जाम्पल, तो इसमें जेठालाल गड़ा और अब क्या चंपकलाल, चंपकलाल गड़ा, जेठालाल गड़ा और ये अपना क्या नाम है दया गड़ा, तो ये तीनों क्या थे, मेंबर थे। अब जैसे ही टप्पू का, टप्पू का जन्म हुआ, उसका जन्म होते ही क्या हो जाएगा, उसका जन्म होते ही वो गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स का भी ओनर बन गया ना, एक पार्ट बन गया ओनर का, ओनरशिप का। अब इससे बुरा लगेगा बाघा को, बाघा बोलेगा कि मैंने इतने सालों काम, इतने सालों से मैं काम कर रहा हूं, मुझे तो ओनर बनाया ही नहीं, मैंने अपना खून पसीना डाल के इस, इस दुकान में काम किया है, और कल का आया टप्पू, जन्म लेते ही वो ओनर बन गया, ऐसा। अब ये एकदम दिल पे नहीं लेना है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। अब कोई बच्चे होंगे यहाँ पे जो बाघा के फैन होंगे, बोलेंगे सर ऐसा कैसे बाघा को बोल दिया, बेटा क्यों रोते हो छोटी छोटी चीज़ों में, आपको एग्जाम्पल समझो ना, आगे नहीं। फिर बोलते हैं यहाँ पे अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, किसकी, क्या सारे मेंबर की अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है? नहीं, एमसीक्यू आता है, एचयूएफ में अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है सिर्फ और सिर्फ कर्ता की, सिर्फ और सिर्फ कर्ता की। तो अगर समझो एचयूएफ के लाइबिलिटीज एसेट से ज्यादा हो जाए तो सिर्फ और सिर्फ कर्ता के।
है ना बेटा। सिर्फ और सिर्फ कर्ता के क्या बताइए, कर्ता का ही अनलिमिटेड लायबिलिटी, कर्ता की ही पर्सनल एसेट्स को बेचा जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट फिर क्या बात आती है, हाँ फिर है fate as a going concern, मतलब किस्मत एज अ गोइंग कंसर्न। इस ऑर्गेनाइजेशन का लॉन्ग टर्म में किस्मत क्या होता है, बोलते हैं जनरली थर्ड जनरेशन के बियॉन्ड ये जाते ही नहीं। जनरली जो फैमिली बिजनेसेस होते हैं उसमें झगड़े हो ही जाते हैं एक पॉइंट के बाद, है ना, जायदाद से रिलेटेड। तो जैसे अंबानीज में भी आपने देखा है ना, ऐसे बहुत सारे फैमिली बिजनेसेस में झगड़े होते हैं और फिर सब सेपरेशन है ना, पार्टीशन वगैरह हो जाता है। तो इसलिए लंबे समय तक ये बिजनेसेस जनरली नहीं चल पाते। फिर कभी कभार होते हैं कुछ जो पचास साठ साल सत्तर साल अस्सी सालों से चल रहा हो बिजनेस, पर धीरे धीरे कभी ना कभी जाके बंटवारा हो ही जाता है ऐसा। नेक्स्ट बात आती है बेटा पार्टनरशिप, ध्यान देंगे, चलो जल्दी देखेंगे। पार्टनरशिप जो है पहली बात बोलते हैं partnership is an association between persons, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। It is an association between person. बोलते हैं सर पर्सन का मतलब, पर्सन का मतलब होता है नेचुरल पर्सन या, या आर्टिफिशियल पर्सन। नेचुरल पर्सन मतलब आप और मैं, ह्यूमन बींग्स, और आर्टिफिशियल पर्सन का मतलब क्या होता है, ऐसे ऐसे पर्सन बेटा जिनको हम, मतलब ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस जिनको लॉ के नज़रों में सेपरेट एंटिटी माना जाता है। जैसे कंपनी को, एलएलपी को सेपरेट लीगल एंटिटी माना जाता है। लेकिन याद रखेंगे बेटा एचयूएफ को सिर्फ सिर्फ इनकम टैक्स एक्ट में ही सेपरेट एंटिटी माना जाता है। एचयूएफ वैसे सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होता है। तो क्या एचयूएफ, क्या एचयूएफ को हम लेके पार्टनरशिप फर्म बना सकते हैं? नहीं, क्योंकि एचयूएफ को पर्सन नहीं माना जाता, समझे। पर क्या एक नेचुरल पर्सन और एक कंपनी ये मिलके पार्टनरशिप बना सकते हैं? हाँ, क्योंकि नेचुरल पर्सन भी पर्सन माना जाता है, कंपनी को भी सेपरेट लीगल एंटिटी माना जाता है नॉर्मली लॉ के नज़रों में। So natural person and artificial person का कॉम्बिनेशन क्या बनाता है? पार्टनरशिप हम बना सकता है। नेचुरल पर्सन भी अपने अंदर बना सकते हैं, आर्टिफिशियल पर्सन बना सकते हैं, इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी चलेगा। लेकिन पार्टनरशिप फर्म, लेकिन पार्टनरशिप फर्म बोलते हैं, लिखे, but partnership firm are not considered as person. Partnership firm is not considered as person, मतलब, मतलब कि दो और मोर फर्म, दो पार्टनरशिप फर्म मिलके क्या नया पार्टनरशिप फर्म बना सकते हैं? नहीं, दो पार्टनरशिप फर्म के पार्टनर्स अलग से अपना पार्टनरशिप फर्म बना सकते हैं, लेकिन फर्म को जोड़ के फर्म बनता क्या? ऐसा नहीं होता है। समझे बात क्या बोल रहा हूं? तो एलएलपी है आर्टिफिशियल पर्सन, कंपनी है, लेकिन पार्टनरशिप फर्म है क्या? वो नहीं है। तो पार्टनरशिप फर्म को मिलके नया फर्म बनता नहीं। आगे बोलते हैं it is started through an agreement, मतलब पार्टनरशिप डीड बनानी पड़ती है। ये ओरल हो सकता है या रिटर्न हो सकता है, है ना, ओरल हो सकता है या रिटर्न। ओरल मतलब बातें कर करके हम बोलेंगे, जैसे तीन पार्टनर है, हमने बोला इक्वल पार्ट, इक्वल ओनरशिप सबका, लेकिन जब साल खत्म हुआ तो एक पार्टनर ने क्या किया, अस्सी परसेंट प्रॉफिट खुद ही रख लिया, तो ओरल में ये दिक्कत होती है कि याद नहीं रहता या लोग फिर विश्वास नहीं करते, है ना, या धोखा दे सकते, इसलिए रिटर्न डीड होना ज़्यादा अच्छा होता है। बट ओरल डीड चलता है क्या पार्टनरशिप डीड चलता है? आगे बोलते हैं याद रखेंगे पार्टनरशिप फर्म हम सिर्फ और सिर्फ बिजनेस पर्पस के लिए ही बनाते हैं। It is carried on for business purpose only, मतलब हम नॉन बिजनेस पर्पस के लिए पार्टनरशिप फर्म नहीं बना सकते। बोलते हैं पार्टनरशिप फर्म का रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है क्या? नहीं। बोलते हैं पार्टनरशिप फर्म मे और may not be, may or may not be registered under registrar of firms under partnership act 1932। तो पार्टनरशिप फर्म का रजिस्ट्रेशन करवाना है तो करवाओ, नहीं करवाना है मत करवाओ, कोई कंपल्शन नहीं होता। बट अब अगर मैं बात करूं बेटा एलएलपी की, एलएलपी का कॉन्सेप्ट कहां से आया था? बोलते क्या हुआ ना, हमारे ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में, हमारे जो ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसमें गड़बड़ थी, दो गड़बड़ थी। पहली गड़बड़ थी कि ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में बेटा अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है पार्टनर्स की, राइट। मतलब कि अगर पार्टनरशिप फर्म के लाइबिलिटी ज़्यादा हो गए एसेट से, तो पार्टनर्स के पर्सनल एसेट को बेचा जा सकता है बिजनेस की लाइबिलिटी को रीपे करने के लिए। तो पार्टनरशिप फर्म में क्या प्रॉब्लम है बताओ, कि वहां पे अनलिमिटेड लाइबिलिटी थी पार्टनर की, एंड दूसरा प्रॉब्लम था fate as a going concern, मतलब अगर कोई एक आधा पार्टनर भी छोड़ के चला गया, अगर कोई एक आधा पार्टनर भी बेटा छोड़ के चला गया तो पूरा पार्टनरशिप खत्म हो जाता, फिर नया पार्टनरशिप फर्म बनाना पड़ता। तो ये दो प्रॉब्लम थी। तो इन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एलएलपी का कॉन्सेप्ट आया था एज पर एलएलपी एक्ट 2008। अब इंस्टीट्यूट ने गलती से स्टडी मटेरियल में 2009 लिख दिया इसको, और एमसीक्यू में भी 2009 ही इसको लिख दिया इंस्टीट्यूट ने, तो इसको गलत मत मानना, वो है 2008 ही, गलती से 2009 लिखा है, पर इसको इनकरेक्ट मत मान लेना, ठीक है। तो एलएलपी का कॉन्सेप्ट क्यों आया? क्योंकि ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में ये दो प्रॉब्लम्स थी, दो लिमिटेशन थी, इसको ठीक करने के लिए अलग से एलएलपी का कॉन्सेप्ट आया। बोलते हैं LLP is a dash form, याद रखेंगे एलएलपी इज अ हाइब्रिड, है ना, एलएलपी इज अ क्या बताइए, LLP is a hybrid form of organisation having features of both, क्या बताइए, इसमें कंपनी का भी फीचर होते हैं कुछ कुछ, और इसमें पार्टनरशिप के भी फीचर होते हैं कुछ कुछ। तो कंपनी एंड पार्टनरशिप का क्या है ये, ये दोनों का कॉम्बिनेशन है। आगे बोलते हैं इनकॉर्पोरेशन ऑफ एलएलपी, एलएलपी को इनकॉर्पोरेट करना क्या होता है, मैंडेटरी होता है, कंपलसरी होता है। कहाँ पे इनकॉर्पोरेशन करते हैं, जैसे कंपनी का इनकॉर्पोरेशन आरओसी के पास होता है, वैसे ही एलएलपी का भी रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास नहीं, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास होता है। इसका आरओसी के पास इनकॉर्पोरेशन होता है, जो कि MCA ministry of corporate affairs के अंतर्गत आरओसी आता है। बोलते हैं जैसे ही हमारा एलएलपी इनकॉर्पोरेट हो जाता है उसके बाद उसे सेपरेट लीगल एंटिटी माना जाता है लॉ के नज़रों में, करेक्ट, ये याद रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। नेक्स्ट आगे जल्दी देखेंगे इसके डिफरेंसेस, देखो जल्दी फास्ट, चलो ध्यान देंगे। अब जल्दी देखेंगे। सबसे पहली बात कि maximum number of partners, traditional partnership firm में मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स कितने होते हैं? अच्छा बेटा, आपके जो भी जूनियर्स हैं उनको बता देना हमारे मंजिल बैच के बारे में। दिसंबर 23 वाले बच्चों के लिए अभी चल रहा है बैच। एम बी कोड अगर आप यूज़ करेंगे अभी तो 25% ऑफ चल रहा है, लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए है ये चीज़। एंड मैंने जो नोट्स हैं वो मैंने अपलोड कर दिए हैं हमारे, अभी सिर्फ ये economics chapter 4 and BCK chapter 1 के ही नोट्स अवेलेबल रहेंगे। कल से बेटा हम चालू करने वाले हैं इकोनॉमिक्स का चैप्टर नंबर 2, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही सुपर फास्ट, बहुत ही सुपर फास्ट रिवीजन होने वाला है, इसलिए कल का सेशन मिस मत करना, डिमांड करवाने वाला हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एमसीक्यूज इसमें से आते हैं, ठीक है। चलो आएंगे वापस, इधर आइए, कहाँ आते हैं हम जी, आइए। तो मुझे बताओ maximum number of partners traditional partnership firm में पहले क्या था, पुरानी लिमिट थी बेटा कि अगर बैंकिंग फर्म है तो 10 पार्टनर ही चलते हैं मैक्स, और अदर अदर टाइप का बिजनेस है तो 20 पार्टनर मैक्स। पर नया लिमिट क्या है, नया लिमिट आप सबको पता है कि मैक्सिमम 50 पार्टनर अलाउड है, ठीक है। पर एलएलपी में ऐसी कोई लिमिट है क्या? बोलते नहीं, इसमें अनलिमिटेड पार्टनर्स अलाउड है, कोई लिमिट नहीं है, करेक्ट। आगे फिर बोलते हैं लाइबिलिटी ऑफ पार्टनर, बोलते हैं ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, जो कि डीमेरिट है, इसका कमी है ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म की। लेकिन एलएलपी में नाम में ही दिया हुआ है कि लिमिटेड लाइबिलिटी होती है यहाँ पे। आगे fate as a going concern, मतलब क्या है कि ऑर्गेनाइजेशन लंबे समय तक चलेगा कि नहीं। बोलते हैं देखो अगर कोई एक आधा पार्टनर छोड़ देता है या क्या बताइए परलोक सिधार जाता है, है ना, अगर कोई पार्टनर छोड़ देता है बेटा या किसी कारणवश जो है उनकी डेथ हो जाती है, एक्सपायर हो जाता है, तो पार्टनरशिप डीड जो है it will no longer be valid, है ना। तो पार्टनरशिप डीड हमें वापस से नया बनाना पड़ता है, तो ये क्या है, डीमेरिट है। लेकिन एलएलपी में ऐसा नहीं होता, अगर if one partner leaves और dies LLP will not be affected. LLP एक सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, अगर पार्टनर छोड़ के भी चला गया एलएलपी बंद नहीं होता, एलएलपी को बंद अलग से करना पड़ता, वो ऐसे बंद नहीं होता पार्टनर के आने जाने से। नेक्स्ट बोलते हैं स्टैट्यूटरी कंप्लायंसेस, मतलब लॉ को कंप्लाई करना है। बोलते हैं ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में उतने ज़्यादा लॉस को कंप्लाई करने का झंझट नहीं था, लेकिन एलएलपी में बहुत सारे लॉस को कंप्लाई वगैरह आपको करना पड़ता है, रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है। नेक्स्ट बात आता है म्यूचुअल एजेंसी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका। म्यूचुअल एजेंसी में बोलते हैं कि देखो ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में जो है ना बेटा, every partner is a agent of firm and other partner also, मतलब ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में म्यूचुअल एजेंसी होती है। अगर समझो तीन पार्टनर हैं ए बी सी, तो अगर ए ने कोई डिसीजन लिया तो उस पर बी और सी ये दोनों इसके डिसीजन पे लाइबल होते हैं, मतलब म्यूचुअल एजेंसी होती है। लेकिन एलएलपी में बेटा म्यूचुअल एजेंसी, एलएलपी में म्यूचुअल एजेंसी नहीं होती। बोलते हैं every partner is agent of firm itself, मतलब कि एक पार्टनर के डिसीजन पे दूसरे पार्टनर लायबल नहीं होते। कहाँ? एलएलपी में। तो म्यूचुअल एजेंसी कहाँ होती है? ट्रेडिशनल पार्टनरशिप फर्म में। म्यूचुअल एजेंसी कहाँ नहीं होती? एलएलपी में। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट लास्ट हमारा कंपनी। चलिए।
यस, कम नहीं देखेंगे, जल्दी देखेंगे। हाँ बेटा, तो आप जो जिनको हमारे पूरे नोट्स चाहिए तो आप उसके लिए अलग से सुपर चार्ट बुक ले सकते हैं, वो रिवीजन पर्पस के लिए होता है, वो अभी ई बुक फॉर्म में अवेलेबल है। अगर आपको नोट्स नहीं चाहिए कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आपने जहाँ से पढ़ा है वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। हम जितना पॉसिबल है सब चीज़ें आपके लिए कर रहे हैं। मैं क्लासेस तो आपके लिए फ्री में ही ले रहा हूँ, तो आप आपके पास जो नोट्स है आप उससे पढ़ लीजिए फिर, ठीक है, कोई ज़बरदस्ती थोड़ी ना है। चलो आगे देखेंगे। अब बात आती है बेटा यहाँ पे देखिए, बोलते हैं कंपनी क्या है, बोलते हैं company is a body corporate, याद रखेंगे बॉडी कॉर्पोरेट है ना, हैविंग सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस, तो इसका भी सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, इसका डिस्टिंक्ट नेम अलग से नाम होता है, एक रजिस्टर्ड ऑफिस होता है, एंड इसका एक डिस्टिंक्ट आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है C I N, company identification number. बेटा ऑनलाइन सर्च कीजिए रोहिणी, आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। Super chart book, super chart book क्या बताइए, एम बाय एम से, ठीक है। अब इधर आइए आगे, बोलते हैं नेक्स्ट देखेंगे, इधर चेक करो अगला, नेक्स्ट देखेंगे, बोलते हैं ऑल टाइप ऑफ, चाहे कोई भी प्रकार की कंपनी हो उसका इनकॉर्पोरेशन कंपनीज एक्ट के हिसाब से ही होता है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, बोलते हैं सबसे पहले आता है आपका पब्लिक कंपनी, है ना। बोलते हैं पब्लिक कंपनी क्या होती है, ऐसी कंपनी जिसके जिसके इक्विटी शेयर्स लिस्टेड होते हैं स्टॉक मार्केट में, वो होता है आपका पब्लिक कंपनी। प्राइवेट कंपनी होती है जिसे हम क्लोजली हेल्ड कंपनी भी बोलते हैं, ये जिसके शेयर्स लिस्टेड नहीं होते, इक्विटी शेयर्स स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं होते हैं। देन आता है आपका बेटा स्मॉल कंपनी। स्मॉल कंपनी का डेफिनेशन में नहीं जाएंगे, सिर्फ याद रखेंगे कि स्मॉल कंपनी भी कहाँ कैसे इनकॉर्पोरेट होती है कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से। देन एमसीक्यू आता है, what is the most recently introduced concept, what is the most recently introduced concept in companies act 2013, बताइए। वो होता है वन पर्सन कंपनी। क्या होता है बताइए, वो होता है वन पर्सन कंपनी। बोलते हैं वन पर्सन कंपनी किसका कॉम्बिनेशन होता है, बोलते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप प्लस कंपनी, ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है क्या, वन पर्सन कंपनी। बोलते हैं नेक्स्ट आता है आपका डॉर्मेंट कंपनी। बोलते हैं dormant company is created for future projects. बोलते हैं dormant company is created for क्या बताइए, फ्यूचर प्रोजेक्ट्स और for holding an asset और intellectual property, it has no significant accounting transaction. आपको एमसीक्यू आएगा, dash is a company created for future projects, जिसके आज कोई सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है, क्या, डॉर्मेंट कंपनी। डॉर्मेंट कंपनी भी मतलब किस में रजिस्टर्ड होती है, कंपनीज एक्ट के हिसाब से ही होती है। और एक प्रकार की कंपनी होती है बेटा डिफंक्ट कंपनी, आपको एमसीक्यू में आएगा। इसके अलावा भी और टाइप हो सकते हैं कंपनी के, जिसपे जिसपे एमसीक्यू आता है मैं वो बता रहा हूं। डिफंक्ट कंपनी ऐसी कंपनी बेटा जिसका कोई एसेट कोई लायबिलिटी नहीं है, जिसने कंपनी बना तो ली थी लेकिन कंपनी बनाने के बाद एक साल तक कुछ भी बिजनेस चालू नहीं किया, which failed to commence business within one year of incorporation, इसे डिफंक्ट, डिफंक्शनिंग, डिफंक्ट कंपनी बोलते हैं।
ठीक है, इसका भी कहाँ पे होगा इनकॉर्पोरेशन एज, मतलब कंपनीज एक्ट के हिसाब से होता है ये भी, ठीक है, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट बोलते हैं जब हम कंपनी को चालू करते हैं तो हमें आरओसी के पास, जब हम कंपनी को चालू करते हैं ना, जब हम कंपनी को चालू करते हैं ना बेटा, तो क्या बताइए, हमें आरओसी के पास जो है, हमें आरओसी के पास जो है ना बेटा दो डॉक्यूमेंट क्या करने पड़ते हैं, फाइल करने पड़ते हैं। एक होता है मऊआ और एक होता है अउआ। मऊआ होता है बेटा ऑब्जेक्टिव्स ऑफ अ कंपनी, जिसमें हम हमारे कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बताते हैं। इसमें छह क्लॉजेस होते हैं, याद आ रहा है आपको, है ना, वो name clause, domicile clause, object clause, ऐसा छह क्लॉजेस होते हैं मऊआ में। एंड दूसरा होता है अउआ। अउआ होता है <laughs> ऐसा डॉक्यूमेंट जिसमें आपको कंपनी के इंटरनल रूल रेगुलेशन के बारे में बताना पड़ता है, करेक्ट। आगे अब यहाँ पे देखेंगे लास्ट चीज़ आ जाओ, इसके कंपैरिजन देखेंगे। बोलते हैं सबसे पहला, सबसे पहला ध्यान दीजिए, बोलते हैं प्राइवेट कंपनी, ठीक है ना, कंट्रोल ओवर मैनेजमेंट, है ना, तो हमारा जो ओनर्स होते हैं, ओनर्स क्या वो मैनेजमेंट में कंट्रोल कर पाते हैं प्राइवेट कंपनी में? यस, कर सकते हैं। लेकिन पब्लिक कंपनी में चूंकि हमारे जो शेयर होल्डर्स हैं वो अलग अलग सिटीज़ पूरे इंडिया भर से, दुनिया भर से होते हैं, तो वो रोज आके तो बिजनेस पे काम नहीं कर सकते हैं, इसलिए पब्लिक कंपनी में ओनर्स का कंट्रोल ओवर मैनेजमेंट कम होता है। अच्छा, प्राइवेट कंपनी में जो शेयर्स होते हैं क्या उनको आसानी से अपन स्टॉक मार्केट में खरीद बेच सकते हैं, ट्रांसफर कर सकते हैं आसानी से? बोलते नहीं। बोलते हैं प्राइवेट कंपनी में there is restriction on transfer of shares, लेकिन पब्लिक कंपनी में shares are freely tradable on stock exchange via listing. चूंकि पब्लिक कंपनी में शेयर्स जो है वो लिस्टेड होते हैं हमारे, तो हम आसानी से खरीद बेच सकते हैं, लेकिन प्राइवेट कंपनी में ऐसा नहीं होता है। नेक्स्ट बात आती है बेटा number of members. Number of members बोलते हैं प्राइवेट कंपनी में मिनिमम कितने मेंबर, कितने शेयर होल्डर चाहिए मिनिमम प्राइवेट कंपनी चालू करने के लिए? बोलते हैं मिनिमम दो, मैक्सिमम दो सौ। लेकिन पब्लिक कंपनी में मिनिमम कितने मेंबर्स चाहिए? बोलते हैं मिनिमम सात, मैक्सिमम अनलिमिटेड, है ना, तो मैक्सिमम अनलिमिटेड। तो पब्लिक कंपनी में मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स की कोई लिमिट नहीं है। फिर बात आती है मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स। इसमें जो ट्रिक होती है आपकी, बताओ, एक होता है ओपीसी, है ना, अच्छा ओपीसी one two three, minimum number of directors OPC में वन, प्राइवेट कंपनी में टू और पब्लिक कंपनी में और पब्लिक कंपनी में तीन। तो यहाँ पे मुझे बताओ प्राइवेट कंपनी में कितना आएगा? Private company minimum number of directors two, public company में मिनिमम नंबर ऑफ डायरेक्टर्स कितने? Three. Okay, then cost of compliance, मतलब लॉ को कंप्लाई करने का खर्चा बहुत कम होता है प्राइवेट कंपनी में, क्योंकि इतने ज़्यादा इनको रूल्स रेगुलेशन फॉलो नहीं करने पड़ते, लेकिन पब्लिक कंपनी में ज़्यादा रूल्स रेगुलेशन फॉलो करने पड़ते हैं। इसके वजह से एक एमसीक्यू आता है कि आजकल रिसेंट न्यूज़ में ऐसा सुना है कि there is a trend of privatisation. अब यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन का मतलब ये होता है, ये चैप्टर फोर वाला नहीं है, यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन का मतलब है कि आजकल ऐसा देखा गया है कि बहुत सारी कंपनीज पहले पब्लिक कंपनी थी, अब कन्वर्ट हो रही है और प्राइवेट कंपनी बच बन रही है। ऐसा क्यों? ताकि कॉस्ट ऑफ कंप्लायंसेस को बचा सके।
लॉ को कंप्लाई करने का खर्चा पब्लिक कंपनी को ज़्यादा होता है, तो इसलिए लोग क्या कर रहे हैं आजकल पब्लिक कंपनी से प्राइवेट कंपनी में कन्वर्ट कर रहे हैं ऐसा। नेक्स्ट, फॉर्मिंग ऑफ कमिटीज, याद रखेंगे प्राइवेट कंपनी को कोई भी अलग से कमिटी बनाने की जरूरत नहीं होती, लेकिन पब्लिक कंपनी को है ना audit committee, stakeholder relationship committee, CSR committee, ऐसे अलग अलग प्रकार की कमिटीज कुछ पब्लिक कंपनीज को ऐसी अलग अलग प्रकार की कमिटीज बनानी पड़ती है, याद रखेंगे। आगे बोलते हैं हम कंपनी को कब चालू कर सकते हैं, हम कंपनी को कब चालू कर सकते हैं, बोलते हैं प्राइवेट कंपनी, बोलते हैं प्राइवेट कंपनी में जैसे ही हमें कोई मिल जाता है, कोई मिल गया, कोई होता है बेटा सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, है ना, क्या होता है सर्टिफिकेट ऑफ, बोलते हैं जैसे ही हमें सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिल जाता है ना, हम बिजनेस चालू कर सकते हैं प्राइवेट कंपनी में। लेकिन बेटा पब्लिक कंपनी में कोई मिलने से चलता नहीं, पब्लिक कंपनी में कोई मिलने से चलता नहीं, कोई के बाद सी ओ सी बी भी मिलना चाहिए। मतलब कि पब्लिक कंपनी को सबसे पहले उनको कोई लेना पड़ता है सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, फिर पब्लिक कंपनी को आरओसी के पास अपने बैंक स्टेटमेंट्स वगैरह दिखाने पड़ते हैं कि देखो हमने जो शेयर्स को लिस्ट करवाया था उसमें से मिनिमम 90% शेयर्स सब्सक्राइब हो चुके हैं, देखो उनका डेटा है ना, हम हमारे शेयर सब्सक्राइब हो गए हैं, अब तो हमें बिजनेस चालू करने दो। तो इसके लिए मिलता है certificate of commencement of business. तो होता है पब्लिक कंपनी को जब तक ये दोनों ना मिल जाए, certificate of incorporation and certificate of commencement of business, ये दोनों जब मिल जाता है उसके बाद ही ये बिजनेस को चालू कर सकते हैं। आप समय को देख सकते हैं, एग्जैक्ट हमारा डॉट समय पे खत्म हुआ है। BCK chapter 1 समाप्त। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जितने भी BCK chapter 1 में है मैंने सारे आपको करवा दिए हैं इन जस्ट 5 पेजेस। यस, तो thank you so much, I hope आपको मजा आ रहा होगा। हमारे वर्चुअल लाइब्रेरी को ज़रूर आप इसको विजिट करें, इसमें सारे लिंक्स आपको एक जगह पे मिल जाते हैं। मैं एक बार तुरंत आपको बता देता हूँ, एक बार देख लीजिए, बहुत आपके काम की चीज़ है। यहाँ पे देखिए, आइए इधर, बहुत काम की चीज़ है, आपको मतलब आपको समझ में आएगा कि कितना ये हेल्पफुल है। मतलब चलिए, तो B I T dot L Y slash M V Unacademy, सिर्फ आपको इस लिंक पे जाना है। जैसे आप ये लिंक टाइप करते हैं हमारे कोई भी ब्राउज़र पे, तो आपके सामने जो ऐसा लेक्चर ट्रैकर ओपन होगा। इस पर थोड़ा सा ऐसा राइट साइड में जाना, तो यहाँ पे आपको दिखेगा हमारे मैराथन नोट्स कुछ चैप्टर के मैंने डलवाए हैं। आप क्लिक करो, ओपन हो जाएगा, राइट। मैंने सुपर चार्ट रिविजन लिया हुआ है, तो यहाँ से भी आप कुछ चैप्टर्स को कवर कर सकते हैं जिसमें आपको काफ़ी प्रॉब्लम है। एमसीक्यूज़ में चैप्टर 3 चैप्टर 4 के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ कर लेना। किसी को अगर लेटेस्ट मॉक टेस्ट पेपर करने हैं इंस्टीट्यूट के, लेटेस्ट मॉक टेस्ट पेपर इस अटेम्प्ट के दो, पिछले अटेम्प्ट के दो, वो दोनों मॉक, चार मॉक टेस्ट पेपर्स के मेरे क्लासेस की लिंक्स यहाँ पे मैंने दी हुई है।
किसी को न्यूमेरिकल एमसीक्यू सॉल्व करने में प्रॉब्लम है, उसका दिया हुआ है। किसको टेस्ट देना है किसी चैप्टर का, वो मैंने दिया हुआ है। किसी को ग्राफ में प्रॉब्लम है, ग्राफ सॉल्व करने में, ग्राफाथॉन के तीन लेक्चर दिए हुए हैं। किसी को इंस्टीट्यूट के, किसी को इंस्टीट्यूट के एडिशनल एमसीक्यूज, मैंने बोला था ना एडिशनल एमसीक्यू करने इंस्टीट्यूट के, उसमें अगर प्रॉब्लम है उसके लेक्चर दिए हुए हैं। इसकी पीडीएफ की लिंक दी है, इंस्टीट्यूट के एडिशनल एमसीक्यू की पीडीएफ की लिंक दी हुई है, करेक्ट। तो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दी हुई है, आप इन सारी चीज़ों का क्या बताइए, आप बेनिफिट ले सकते हैं एंड आपको एग्जाम्स में ये सब चीज़ें बहुत हेल्पफुल लगेगी। जो जिन बच्चों ने हमारे नोट्स वगैरह भी लिए हुए हैं, बुक्स ली है, उनको तो ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है, ठीक है। So thank you so much. And इस शेड्यूल के हिसाब से कल हम डिमांड स्टार्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कल और ज़्यादा स्पीड होगी। एंड मैं आप सबको बता दूं, कल हम हमारा सुपर चार्ट बुक यूज़ करने वाले हैं। कल हम हमारे सुपर चार्ट बुक को यूज़ करके इसका रिवीजन करवाने वाले हैं, right. So thank you so much and अपना ख्याल रखिए, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखिए, क्योंकि हम हमारे पेरेंट्स के बिना कुछ भी नहीं है। अपने दोस्तों को बेटा बता देना हमारे इस मंजिल बैच के बारे में, 25% ऑफ चल रहा है, you can use code MV sir, या आगे जाके सीए इंटर में जब आप सब्सक्रिप्शंस लेंगे, अगर आपको मुझसे बढ़ के अच्छा लगता है तो आप एमवी सर कोड यूज़ कर सकते हैं, right. So thank you so much, bye bye. मिलते हैं कल, कितने बजे बताओ, 10:45 AM, right. और हमारे इस शेड्यूल को फॉलो करके रखना, सारे के सारे एजुकेटर्स बहुत ज़बरदस्त है, ज़रूर इनकी क्लासेस को आप देखें, ठीक है। Thank you so much, bye bye. ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताना कैसा लगता है। बाय बाय, मिलते हैं कल। बाय।